Hello everyone and welcome to PW only IAS. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे एक और शानदार सेशन में, जहां पर हम लोग अपनी UPSC वाला की किताब को वाइंड अप कर रहे हैं और हम लोग आज के चैप्टर में पहुंच चुके हैं जिसमें हम लोग nanotechnology की बात करेंगे। nanotechnology अपने आप में इतना इतना ज़्यादा यूनिक technology है, शायद हम लोग nanotechnology के बारे में अभी बहुत अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, हम लोग को पता नहीं होता है। बट अगर हम लोग बायोटेक्नोलॉजी को पढ़ के अचंभित होते हैं कि अरे यार ये तो जीन को एडिट करने की बात कर रहा है, ये तो क्रिस्पर कैस नाइन technology लेके आ चुका है, यहां पर तो हम लोग जीनोम सीक्वेंसिंग की बात कर रहे हैं कि हमारे सभी एक न्यूक्लियोटाइड बेस पेयर्स को सीक्वेंस करके नोट डाउन कर लेंगे, फिर उसके अंदर हम लोग को अगर किसी की ब्लू आईज हिप्नोटाइज करानी है तो हम उसको नीली आंखें कर देंगे, हम काले बाल हमेशा के लिए कर देंगे। ऐसी पता नहीं कितनी सारी technology जब हम बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि भाई साहब दुनिया तो बहुत तरक्की कर रही है। लेकिन nanotechnology के बारे में ना हम लोगों को कई बार पता नहीं होता है और हम लोग इसको समझ नहीं पाते कि nanotechnology भी कितना आगे बढ़ने की बात कर रहा है। जितना आप अचंभित हुए थे बायोटेक्नोलॉजी के applications को पढ़ के, उससे कहीं ज्यादा अचंभित आप होगे जब आप nanotechnology के डेवलपमेंट को सुनोगे। तो आज का चैप्टर सिर्फ इंटरेस्टिंग ही नहीं, आपके UPSC पर्सपेक्टिव से भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक बार जरूर से इस पूरे चैप्टर को वाइंड अप करने की कोशिश करते हैं और हम लोग सबसे पहले एक बार सिलेबस के ऊपर ध्यान देते हैं। सिलेबस, जैसा कि हमने देखा है कि बहुत सारे पोर्शंस ऐसे होते हैं UPSC के सिलेबस में जो कि हूबहू मेंशन्ड नहीं होते हैं। बट यहां पर अगर आप देखोगे, अगर आप यहां पर देखोगे, ये देखो भाई क्या लिखा हुआ है, एक शब्द ही काफी है, इससे रिलेटेड सभी अवेयरनेस की बात हो रही है। अवेयरनेस के साथ साथ हम लोग science and technology के इंडिजिनाइजेशन और साथ ही साथ जितने भी नए टेक्नोलॉजीज डेवलप हो रहे हैं इन सब के बारे में चर्चा करते हैं और इसीलिए ये चैप्टर जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। तो before diving in into this session मैं आपको बस एक छोटी सी इंफॉर्मेशन ये देना चाहता हूं कि हमारे लिए एक बहुत ही प्यारा हमारा जो बैच है वो हैं हमारे ऑनलाइन बैचेस, जिसमें आप संकल्प, टाइटन, प्रहार, ऑप्शनल, सृजन, इन सभी बैचेस को बड़े ही आराम से आप यहां से आप देख सकते हैं कि सारे आपके UPSC 2025, 26 और 27 की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प करने जा रहे हैं। आपको जो भी बैचेस इसमें से सूटेबल लगते हैं, अगर आपको इसमें कोई भी कंफ्यूजन आए तो आप जरूर से इस नंबर पर कॉल करके हमसे बात कर लें, या फिर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके भी इन सभी बैचेस को एक्सेस कर सकते हैं, उनके बारे में जान सकते हैं और साथ ही साथ आप पी डब्ल्यू डॉट लाइव पर जाके भी इन सभी बैचेस को एक्सेस कर सकते हैं। तो फिलहाल अगर आपको ऐसे ही पीपीटीज वगैरह कुछ भी चाहिए होती है तो आप बेशक बेझिझक इस टेलीग्राम चैनल पर आएं। अगर इस चैप्टर से भी रिलेटेड कोई भी डाउट है तो भी आप यहां पर आके मुझसे पूछ सकते हैं। तो let's start with the nanotechnology. सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ये nanotechnology में इसका मतलब क्या है सर, पहले तो यही समझा दो हमें। हमने सुना बहुत है, पता है छोटा है, लेकिन कितना छोटा है इमेजिन तो कर पाए हम लोग। इमेजिनेशन कराते हैं भाई साहब, कोई दिक्कत नहीं है।
nanotechnology की अगर हम लोग बात करते हैं तो नैनो जो वर्ड है, नैनो, नैनो का मतलब होता है ड्वार्फ। ड्वार्फ मतलब जानते हो, जो छोटे छोटे हिस्से में हम लोग किसी भी सेगमेंट को हम लोग ड्वार्फ बुलाते हैं। जैसे कि बहुत सारे ह्यूमंस जिनका प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो पाता, हम उनको ड्वार्फ बीइंग्स बुलाते हैं। तो ऐसे ड्वार्फ, ड्वार्फ मतलब क्या है, छोटा। लेकिन कितना छोटा? जब भी हम लोग ड्वार्फ की बात करते हैं, नैनो की बात करते हैं, तो हम बोलते हैं कि one billionth, one billionth of a metre की बात हो रही है। एक मीटर लो, है ना, उसमें एक बिलियन हिस्सा कर दो। कहते सर इमेजिन नहीं हो पा रहा, मजा नहीं आ रहा। अरे कोई बात नहीं, दूसरे तरीके से देखते हैं। आपके सामने है एक बहुत ही शानदार सा सन। सन को देखते हो, उसकी इमेजिनेशन में थोड़ा जा रहा है कि यार अगर इसके सामने से हमारी पृथ्वी गुजरेगी तो कितना छोटकू सा दिखेगा। इमेजिन कर पा रहे हो कि हमारा सन भाई साहब जबरदस्त काफी बड़ा है, बहुत ही ज्यादा बड़ा है, लेकिन अगर हम उसके हिसाब से उसके सामने से ऐसे अर्थ गुजार दें तो हमें कितना दिखेगा भाई, बहुत ही छुटकू सा दिखेगा। अगर इसको भी नहीं समझ पा रहे हो तो दूसरा समझो, सेम टू सेम वैसे ही एक अर्थ के लिए, एक अर्थ पर, है ना, एक अर्थ जो हमारा पूरा अर्थ है, कितना रेडियस है भाई इसका, चौंसठ सौ किलोमीटर के आसपास का रेडियस है। इस अर्थ के ऊपर अगर हम एक छुटकू सा आपको खड़ा कर दें इंसान को, तो आप इमेजिन कर पा रहे हो कि जितना बड़ा हमारा अर्थ है उसके सामने हम ये छुटकू से इंसान कैसे लगेंगे। अगर हम वो कहीं पर अर्थ पर खड़े हैं तो शायद ऊपर से देखने वाला हमें समझ भी ना पाए कि हम कहाँ खड़े हैं, हमें दिखे, उसको दिखेगा ही नहीं कि इंसान कहाँ एग्जिस्ट करता है इस अर्थ पे, है कि नहीं। अब सिमिलरली समझ लो, अगर nanotechnology समझना है तो जैसे अर्थ का रिलेशन आपसे है वैसे ही आपका रिलेशन nanotechnology से है। मतलब कि nanotechnology जो है या फिर नैनो का कोई भी पार्टिकल होगा, वो जैसे अर्थ के सामने आप एकदम छुटकू से थे वैसे ही आपके सामने वो नैनो पार्टिकल बिल्कुल छुटकू सा होगा, आप देख ही नहीं पाओगे, इतना छोटा है। तो हल्का फुल्का इमेजिनेशन में आ रहा है कितना छोटा है ये, है ना। चलो अगर यहां पर समझ में आ रहा है तो नैनो साइज की जब भी हम बात करते हैं तो आखिरकार ये नैनो साइज कितना होता है, तो हम लोग बोलते हैं वन बिलियंथ ऑफ अ मीटर, या फिर एक नैनोमीटर जो होता है वो लगभग लगभग सॉरी यहां पर हम बोल सकते हैं टेन रेस टू पावर, एक नैनोमीटर होता है ten raise to power nine metre, ten raise to power minus nine metre. मतलब कि अगर हम लोग ये पेन लेते हैं, पेन कितना बड़ा होगा यार, ये हम लोग बोलते हैं कि सर होगा लगभग ये पंद्रह सेंटीमीटर के आसपास तो होगा, है ना, ये पंद्रह सेंटीमीटर के आसपास तो है। अब पंद्रह सेंटीमीटर का जब हम एक हिस्सा देखते हैं तो ये बनता है एक सेंटीमीटर, है ना, एक सेंटीमीटर बन गया भाई। एक सेंटीमीटर भी हम में अंदर जाते हैं तो हमें बताते हैं अच्छा इसके दस टुकड़े कर दे तो एक एम एम बन जाएगा। एक एम एम तक हम पहुंचे हैं तो ये पहुंचे हम ten raise to power minus three.
अब उस एक एम एम को भी आप कम से कम दस लाख बार तोड़ दो। एक एम एम को जो एक एम एम स्केल पर देखते हो उसको दस लाख बार तोड़ोगे तो जो हिस्सा आएगा वो होगा आपका एक नैनोमीटर। तो जब भी हम लोग nanotechnology की बात करते हैं तो जरूरी नहीं है कि हर बार हम एक नैनोमीटर तक ही सीमित कोई भी चीज बनाते हैं। हम लोग ये बोलते हैं कि nanotechnology वो सभी टेक्नोलॉजीज उस साइज की शामिल हो सकती हैं इन nanotechnology में जिसका साइज एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बराबर हो। मतलब कि यहां पर ten raise to power minus seven metre रहा तो भी nanotechnology ही कंसिडर किया जाएगा। तो इसीलिए एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर की बात हो रही है। अब ये साइज कितना बड़ा है? ये साइज जो है, ये बेसिकली ये साइज जो है ये आपका डीएनए का साइज जो होता है, समझ लो डीएनए का साइज नैनोमीटर स्केल पर आप इमेजिन कर सकते हो। तो डीएनए कभी आप देख सकते हो? नहीं, आप तो सेल भी नहीं देख सकते। सेल के अंदर भाई साहब होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर होता है डीएनए। तो हम डीएनए साइज मटेरियल की बात कर रहे हैं यहाँ पर। इतनी बातें तो I think अब आपको साइज का अंदाजा लग गया होगा। लेकिन आखिरकार nanotechnology में ऐसी खासियत क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग? यार सर छोटा ही तो कर रहे हैं। अरे सर हमें दीजिए अभी प्लास्टिक या कोई भी ऐसी चीज दीजिए, हम उसको मसल मसल के मसल मसल के ऐसा छोटा कर देंगे कि वो नैनो पार्टिकल का हो जाएगा। पॉसिबल है क्या? पॉसिबल नहीं है। आपको लगता है कि हमने बहुत छोटा कर दिया है, लेकिन इतना छोटा नहीं कर पाओगे कि नैनो स्केल पर पहुंच जाए। इसीलिए हम लोग वैसे तो देखो नैनो, nanotechnology इसलिए ज्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि जब भी पार्टिकल्स ऐसे बड़े-बड़े दिख रहे हैं, बड़े-बड़े जो भी पार्टिकल्स दिख रहे हैं, अगर आप उसको नैनो स्केल पर डालते हो तो अपनी प्रॉपर्टी चेंज कर देते हैं भाई साहब। वो बेवफा हो जाते हैं पार्टिकल जब आप उनको नैनो साइज बना देते हो। अपनी अपनी जिस हिसाब से उनको पहचाना जाता है अपनी पूरी की पूरी पहचान खो देते हैं। ये देखो भैया, क्या है भाई, सोने की अंगूठी है भाई, हैं गरीब समझे हो क्या? ये सोने की अंगूठी है भाई, है ना। गरीब क्या यार, आजकल तो सभी लोग पहनते ही हैं, बस ये असली वाला है। तो ये जो सोने की अंगूठी है वो मुझे पहनना पसंद नहीं है यार। आपको पता ही है कि एक समय के बाद इस उंगली में एक अंगूठी का होना बड़ा ज़रूरी होता है, नहीं तो कोई भी इधर उधर से छेड़ के चला जाता है, है ना। तो इसीलिए ये अंगूठी की बात हो रही है। ये गोल्ड, अगर मान लो इस गोल्ड को मैं इस स्टूडियो में एक पानी के बोतल में डाल के चला जाऊं और वापस कल आऊं, तो क्या ये सोना, मुझे सोने की अंगूठी फिर बोतल पानी की बोतल के अंदर वैसी मिलेगी? आप बोलोगे बिल्कुल मिलेगी सर, बशर्ते कोई चुरा के ना भाग जाए। अगर चुरा के कोई नहीं भागता है तो हमें समझ में आ जाता है कि सर ये तो वैसी की वैसी रहेगी। लेकिन अगर हमने इसको नैनो स्केल पर डाला तो ये सॉल्युबल है भाई साहब, वाटर में, वाटर में सॉल्युबल है, सॉल्युबल मिल जाएगी, गायब हो जाएगी, पता नहीं चलेगा सोना कहाँ गया, घुल गया। जैसे नमक घुल जाता है, चीनी घुल जाता है पानी में, वैसे ही नैनो साइज्ड पार्टिकल का ये गोल्ड भी पानी में घुल जाएगा, गायब। सिमिलरली एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम को हम लोग मानते हैं कि यार बड़ा ही स्टेबल सा एक ये जो मेटल है, बड़ा लाइट वेटेड मेटल है, कंडक्टिविटी वगैरह तो ज़बरदस्त होती है इसकी, ज़बरदस्त तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ फिर भी हम लोग एज ए कंडक्टर तो इस्तेमाल करते ही हैं। लेकिन जब नैनो स्केल पर डालते हैं, हम लोग को ये पता है कि जब आप लोग को कभी खाना गर्म करना होता है और अगर वो सिल्वर फॉइल या फिर एल्यूमिनियम फॉइल में रैप्ड है तो हम उसको ऐसे ही ओवन में डाल देते हैं कि जा बेटा मजा कर, कोई दिक्कत नहीं भाई, जल जाओ। आप लोगों ने आलू टिक्की खाते <laughs> टाइम देखा होगा कि वो क्या करते हैं, ऊपर ऊपर से ऐसे सिल्वर फॉइल लगा देते हैं अपने कढ़ाई के चारों तरफ, वो तो जलता ही नहीं है। लेकिन भाई साहब ये देखो नैनो स्केल पर आए, कंबस्टिबल आग पकड़ लेगा नैनो, ये एल्यूमिनियम जो है नैनो एल्यूमिनियम आग पकड़ लेता है। तो खतरनाक चीज है, प्रॉपर्टी बदल दे रहे हैं लोग, बेवफा हो जा रहे हैं, इसीलिए तो मैं बोल रहा हूं। अब देखो आपके सामने जैसे मैं ये दिखाता हूं, ये देखो ये क्या है, आप बोलोगे सर इसको तो पहचान रहा हूं, इससे मिलता जुलता है, ये रहा आपका सोना और ये रहा इस बोतल में सोना, तो ये क्या है बेटा? ये भी सोना है, ये भी सोना है, सब सोना है। देखो बस इसका साइज जो है छोटा हो गया है, इसको हम लोगों ने 100 नैनोमीटर से थोड़ा बड़ा किया तो ये ऐसा दिख रहा है, अगर हमने और छोटा किया तो ये कुछ इस कलर का दिख रहा है, और यही मैं बोल रहा हूं कि ये सॉल्युबल है। यस, गोल्ड इज सॉल्युबल है ना। हमने जब इस गोल्ड को ऐसे ऐसे कन्वर्ट किया तो हमें पता चला कि ऐसे छोटे पार्टिकल साइज में ये तो सॉल्युबल हो जा रहा है। तो हम लोग एक जरा बात करते हैं कि नैनो स्केल या nanotechnology की जब हम बात करते हैं तो इसकी उत्पत्ति कैसे हुई। सबसे पहले 1959 में रिचर्ड फेनमैन, भाई साहब ये बहुत ही सुंदर दिखने वाले, एकदम बढ़िया, लड़कियों को बहुत पसंद थे उस टाइम पर, अभी भी पसंद है यार, स्मार्ट बंदा है यार, है ना। रिचर्ड फेनमैन, रिचर्ड फेनमैन सिर्फ स्मार्ट ही नहीं थे बल्कि दिमाग से भी बहुत स्मार्ट थे, और इन्होंने एक रिसर्च पेपर पब्लिश की जिसका नाम था there is plenty of the room, there is plenty of room at the bottom, there is plenty of room at the bottom. इनका मतलब ये कहने का था कि हम लोग अभी, हम लोग सारे के सारे एक्सपेरिमेंट्स जो भी कर रहे हैं, हम लोग अपने नॉर्मल नेचुरल फिजिक्स पे कर रहे हैं। मतलब कि हम कोई भी, अ, सोलर पावर, अ, सोलर पावर सेल बना रहे हैं या फिर हम कुछ भी एक्सपेरिमेंट आज के डेट में कर रहे हैं, वो सबके सब जो भी, जो भी टेक्नोलॉजीज डेवलप कर रहे हैं वो सब हम अपने प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं, इन स्केल पर देख सकते हैं। लेकिन रूम का वो हिस्सा जो कि बहुत ही निचला है, मतलब कि बहुत ही छोटा है, बहुत ही नाम मात्र का है, उस नैनो स्केल पर अगर आप जाके देखोगे तो अभी भी आपके पास बहुत सारा रूम बचा हुआ है भाई साहब, बहुत सारा एक अलग दुनिया बन सकती है वहां से, और वहां पर रिसर्च करना बहुत जरूरी है। और इन्होंने पहली बार इसमें nanotechnology का जिक्र किया और इसीलिए हम इनको father of modern nanotechnology बुलाते हैं। सिमिलरली इनको इसी बात के लिए इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित भी किया गया था भाई साहब। फिर 1974 में ये प्रोफेसर नारियो तानिगुची, इन्होंने, इन्होंने पहली बार कॉइन किया ये शब्द nanotechnology. यहां पर ये nanotechnology शब्द नहीं आया था, nanotechnology शब्द जो हम लोग आज पढ़ रहे हैं वो पहली बार नोरियो तानिगुची जो है इस प्रोफेसर साहब ने किया था।
फिर थोड़े से हम और आगे बढ़े, 1981 में पहुंचते हैं, क्योंकि देखो नैनो पार्टिकल्स या फिर नैनो स्केल्स इतने छोटे इतने छोटे कि हमें औजार भी तो चाहिए। अब मैंने बोला कि सर वो nanotechnology पर काम करना है कुछ, बेटा तुम हथियार ले आओ। आप ले आए भाई साहब, टायर खोलने वाला पाना हथौड़ा सब ले आए। अब उससे nanotechnology थोड़ी ना बनेगी। तो nanotechnology बनने के लिए उतना ही प्रेसाइज टूल्स भी तो चाहिए। तो उस प्रेसाइज टूल्स की पहली बार ऐसी अवधारणा हमारे सामने आती है, बड़ा खतरनाक सा आपको दिख रहा होगा, इसको स्कैनिंग टनलिंग माइक्रोस्कोप बोलते हैं, जहां पर कम से कम ये देख तो पाए हम कि हाँ नैनो स्केल पर हो क्या रहा है, इंडिविजुअल एटम्स को तो देख पाए हम। फिर उसके बाद एटॉमिक फोर्स माइक्रोस्कोप आता है 1985 में, nanotechnology जहां पर रियलिटी बनता है, और इसके बाद हम लोग इस पर्टिकुलर स्केल पर कुछ बनाने और तोड़ने की बात करना स्टार्ट करते हैं, प्रिसाइज टूल्स डेवलप होते हैं और फिर जाके हमारा nanotechnology का पूरा काम स्टार्ट होता है। इसके बाद इसके बाद हम लोग देखते हैं कि आखिरकार ये जो nanotechnology है इसको बनाने के लिए कौन-कौन से मेथड्स का इस्तेमाल हो सकता है। तो देखो दो मेथड्स हैं हमारे पास। एक मेथड है जिसको हम लोग बोलते हैं टॉप डाउन अप्रोच और दूसरा मेथड है जिसको हम लोग बोलते हैं बॉटम अप अप्रोच। तो देखो बॉटम अप अप्रोच इधर लिखा है क्या, तो बॉटम अप अप्रोच है या फिर टॉप डाउन अप्रोच है। तो टॉप डाउन अप्रोच जो है हमारे लिए क्या होगा, सिंपल बताता हूं आपको, बहुत ही सिंपल समझाता हूं। जैसे अभी आप जो है वो मसल रहे थे, है ना, मसल ऐसे मसलना भाई, ऐसे मत मसल देना, गंदी बात हो जाती है वो। तो ऐसे मसल रहे हो, जब ऐसे मसल रहे हो तो ऐसे मसलने से कुछ नहीं होगा। कोई भी पार्टिकल को इतना आप मसल के छोटा नहीं कर सकते। उसके लिए बहुत ही एडवांस टूल्स एंड technology चाहिए जो कि किसी भी पार्टिकल को पाउडर के फॉर्म में बना बना के उसको तोड़ तोड़ के चूर चूर करके उसको नैनो स्केल पर ले जाए। वो आपके और मेरे हाथों के इस ताकत से कुछ नहीं होने वाला है। उसके लिए special types of tools and technologies आती हैं जो कि काफी ज्यादा महंगी होती हैं। फिर जाके हम लोग किसी भी technology में कोई एक बड़ा पार्टिकल है उससे हम लोग छोटा नैनो स्केल का बना सकते हैं। जैसे गोल्ड है, गोल्ड को आप मसल मसल के वैसा लिक्विड बना सकते हो क्या? नहीं बना सकते हो ना, है ना, हाथ ही आपका खराब हो जाएगा पूरा। तो ऐसा ही समझ लो, इसको नैनो स्केल पर डालने के लिए हम लोग को बहुत ही खतरनाक टेक्नोलॉजीज की जरूरत पड़ती है। अगर हम लोग किसी बड़े पार्टिकल को फोड़ फोड़ के चूर चूर करके उसको नैनो स्केल तक ले जाएं तो उसको बोलते हैं टॉप डाउन अप्रोच। उल्टा बॉटम अप अप्रोच का क्या मतलब है? देखो आखिरकार हम लोग बात तो कर रहे हैं यार, जैसे मान लो डीएनए साइज्ड पार्टिकल की। अब डीएनए का अगर आप लोगों ने थोड़ा भी लेक्चर सही से देखा होगा और उस टाइम पर थोड़ा भी दिमाग अपना चलाया होगा तो आपको ये रियलाइज हो गया होगा कि एक डीएनए एक डीएनए सीक्वेंस में अगर एक हिस्सा भी हम उठाते हैं तो उसमें हमारे नाइट्रोजन बेस पेयर्स होते हैं, हमारे शुगर मॉलिक्यूल्स भी होते हैं, हमारे कुछ ऐसे ही फॉस्फेट मॉलिक्यूल्स भी होते हैं। इन सबको मिलाते हैं तो हमारा डीएनए का स्ट्रक्चर बन जाता है। मतलब हम यूं इमेजिन कर सकते हैं कि सर अगर हम नैनो स्केल पर कोई भी बात को करना चाहते हैं तो there are multiple of atoms that are being involved in constructing this nano particle. ये बात सही है कि नहीं?
और जब भी इस नैनो पार्टिकल को कंस्ट्रक्ट करने के लिए there will be plenty of atoms and now we can definitely work with individual atoms. तो अब हमारे अंदर ये बात समझ में आ रही है कि सर हम क्या करते हैं कि हम इस नैनो पार्टिकल को बनाने के लिए एटम के ऊपर एटम जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के, जैसे बिल्डिंग बनती है ईंट और सीमेंट से, वैसे ही हम लोग नैनो पार्टिकल को एटम एटम से जोड़ जोड़ के बना सकते हैं, जो भी हमारा डिजायर्ड नैनो पार्टिकल होगा। अगर हम ऐसा काम करते हैं तो हम बोलते हैं कि बिल्कुल निचले सिरे से हमने शुरू करते हुए ऊपर की दिशा में आए हैं, इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं बॉटम अप अप्रोच। दोनों में समझ में आया ना क्या दोनों में अंतर है? एक टॉप डाउन अप्रोच जिसमें फोड़ फोड़ के चूर चूर करके, लेकिन महँगा technology है ना, मेहनत लगती है, technology भी महँगी। और इसमें आप समझो कि इसमें तो यार देखो और कॉम्प्लेक्सिटीज हैं। यहाँ पर हम लोग एटम को जोड़ जोड़ के कर, मतलब कुछ बनाने की बात कर रहे हैं, वो तो बहुत ही माइन्यूट स्केल पर काम करने की बात है। तो इसमें हाई प्रिसिशन की जरूरत पड़ती है, उसमें उतने प्रिसिशन की जरूरत नहीं पड़ती, उसमें प्रेशर और बहुत सारी दूसरे चीजों की जरूरत पड़ेगी, बट हाँ रिलेटिवली इजी टू मेक। यहां पर कॉम्प्लेक्सिटीज की बात करें तो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाना इंट्रिकेट डिटेल्स के साथ बड़ी मुश्किल की बात है। यहां पर भी ऐसा ही है, बट ये थोड़ा सा सिंपल है, रिपीटेटिव स्ट्रक्चर्स यहां पर कंपेयर करना थोड़ा मुश्किल होता है। अब जैसे मैं आपसे बोलूं कि अच्छा आप बताओ, आपके पास दो ऑप्शन है यार, एक तो बॉटम अप अप्रोच यहां से ले लो और दूसरा टॉप डाउन अप्रोच ले लो, कौन सा आप बनाना पसंद करोगे? आप बोलोगे सर देखो हमारे लिए कुछ भी कह लो, टॉप डाउन अप्रोच ईजी लगता है अपने को, अरे फोड़ना ही तो है, फोड़ देंगे, मशीन लगा देंगे, एकदम कंप्रेस कर देंगे, प्रेशराइज कर देंगे, चूर चूर कर देंगे, लेकिन कर देंगे, ये डुएबल लग रहा है। ये वाला तो सर अपने दिमाग के परे है, एटम देख ही नहीं पा रहे हैं, एटम को जोड़ेंगे पता चला फिसल के गिर जाए, ऐसा कुछ भी हो सकता है, है ना। तो यहाँ वाला आपको डिफिकल्ट सुनने देखने में लगता है। यहाँ पर एक चीज का ध्यान देना कि इसमें ना एक प्रॉब्लम है। इसमें प्रॉब्लम क्या है कि मान लो मैंने आपको बोला कि नैनो साइज का आपको एक पाइप बनाना है। क्या बनाना है भाई? पाइप बनाना है, जिसमें जैसे नाली वाला पाइप होता है ना, वैसे समझ लो पाइप बनाना है। आपने कहा सर बहुत सिंपल सी बात है, हम एक बड़ा पाइप लेंगे, उसको फोड़ फोड़ के चूर चूर कर देंगे और जब उसका छोटा पीस उठाएंगे तो वो भी पाइप जैसा दिखेगा। क्या सही है? स्ट्रक्चर्स नहीं बना सकते इससे, इसको बस पाउडर बना सकते हो इसका, और कुछ नहीं हो सकता। तो यहां से एक चीज समझ में आ रहा है कि इसका ये स्केलेबल है, मास प्रोडक्शन के लिए बढ़िया है, लेकिन हम इसका डिजायर्ड डिजाइन नहीं अचीव कर सकते हैं, हम इससे कोई शेप नहीं अचीव कर सकते हैं। लेकिन इससे एटम जोड़ जोड़ के तो हम कोई भी शेप बना सकते हैं, और इनफैक्ट हम लोग बनाते भी हैं। जैसे कि आपका अभी फुलरीन की हम लोग बात करेंगे आगे चल के, तो फुलरीन जैसी चीज़ों को हम लोग इसी, इसी मेथड से बना रहे हैं। तो हम देख रहे हैं कि जितना भी हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का फील्ड है, वहां पर जब भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज की बात हो रही है, हम कुछ डिजायर्ड क्वालिटी के साथ अगर हम किसी मटेरियल को बनाना चाहते हैं तो हमारे लिए बॉटम अप अप्रोच ज़्यादा फायदेमंद होगा बजाय इसके। इसका भी काम है, इसका काम सिंपल सा इतना ही है, जैसे कि ये अपनी प्रॉपर्टी चेंज कर देगा। जैसे कि सोना, हमने अभी बात किया, सोना क्या है भाई? सोना ऐसा है कि अगर हम इसको पानी में डुबो दे तो नहीं गिलेगा, लेकिन नैनो साइज्ड पार्टिकल का होगा तो ये पूरा का पूरा सॉल्युबल हो जाएगा वाटर में। तो इस तरीके से हम ऐसे एलिमेंट्स को बता सकते हैं। जैसे कि हमने प्लैटिनम की बात की, प्लैटिनम की बात तो नहीं की अभी, चलो एल्यूमिनियम तक ही रहते हैं। एल्यूमिनियम जो है हाईली कंबस्टिबल है। प्लैटिनम को अगर आप देखो तो प्लैटिनम जो है वो एक तरीके से स्टेबल मेटल है, है ना। हम लोग अरे सोना जैसे पहनते हैं वैसे प्लैटिनम की भी रिंग आती है, जो और अमीर होते हैं वो उसको पहनते हैं। तो प्लैटिनम, प्लैटिनम जो हमारे लिए ज्वेलरीज बनाने का काम करता है, हम लोग देखते हैं नैनो स्केल पर जाते ही, जो कि हाईली रिएक्टिव नहीं है, प्लैटिनम की अंगूठी पहनते हो तो लगता है कि उसमें रस्ट लग गया हो या फिर कुछ भी ऐसा खराब हो जा रहा हो, रिएक्ट ही नहीं करता है ना, नॉन रिएक्टिव है प्लैटिनम। लेकिन जैसे ही नैनो स्केल पर जाता है भाई साहब, वो कैटलिस्ट में बन जा रहा है। कैटलिस्ट समझते हो, वो इस रिएक्शंस को स्पीड अप कर दे रहा है। कैसे कर दे रहा है? हाईली रिएक्टिव बना दे रहा है। खुद की प्रॉपर्टी उसको मेन साइज पर है नहीं, लेकिन नैनो स्केल पर जाके प्रॉपर्टी चेंज कर दे रहा है। तो हम लोग को ऐसे प्रॉपर्टी चेंजेस दिखते हैं और उनका अलग एप्लीकेशन होता है। जैसे कि एल्यूमिनियम कंबस्टिबल है तो एल्यूमिनियम को नैनो स्केल पर डाल के कंबस्टिबल जैसे कोई भी चीज को इस्तेमाल में ला सकते हैं, आग जलाने के काम में आ सकता है। हमारा प्लेटिनम है वो कैटलिस्ट के जैसा काम कर सकता है। तो अलग अलग टेक्नोलॉजीज यहाँ से भी डेवलप हो सकती हैं, लेकिन यहाँ से हमें डिजायर्ड चीजें मिलती हैं, है ना। अब यहाँ पर हमें समझ में आना चाहिए कि आखिरकार सर ये तो हम आपकी बात समझ रहे हैं कि नैनो साइज पर जब भी कोई पार्टिकल जाता है तो वो अपनी प्रॉपर्टी को चेंज कर देता है, लेकिन आखिरकार ये प्रॉपर्टी चेंज होती क्यों है ये हमें नहीं समझ में आ रहा है। तो कोई बात नहीं, अब समझा देते हैं, गुस्सा क्यों कर रहे हो। यहां पर देखो प्रिंसिपल्स ऑफ nanotechnology की अगर हम बात करें तो अगर सबसे पहला हम लोग समझते हैं कि देखो ये हमारे लिए जनरल फिजिक्स है। जनरल फिजिक्स का मतलब ये कि अगर हमारा सन है, सन के चारों तरफ हमारा मरकरी नाच रहा है, हमारा वीनस नाच रहा है, हमारा अर्थ नाच रहा है, उसके आगे मार्स भी नाच रहा होगा। तो ये सब अपना रिवॉल्यूशन कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि एक मास दूसरे मास को अट्रैक्ट करता है, ग्रेविटेशनल पुल लगता है और उसके वजह से ये सर्कुलर मोशन मेंटेन कर पा रहे हैं। अब इसी तरीके से अगर ये जनरल फिजिक्स की बात है तो हम जब भी नैनो पार्टिकल्स पर जाते हैं, नैनो फिजिक्स पर जाते हैं, तो नैनो फिजिक्स जनरल फिजिक्स से बहुत अलग है। एक्चुअल में नैनो फिजिक्स की जब भी हम बात करें तो वहां पर इमर्ज होके आता है कौन सा फिजिक्स, हम लोग इसको बहुत ही छोटू सा छोटू सा क्वांटम फिजिक्स बोलते हैं। ये जो क्वांटम फिजिक्स है, क्वांटम फिजिक्स हमेशा छोटे चीजों के लिए लगता है। अरे आपने वो देखा है क्या movie Ant-Man and the Wasp का क्वांटमेनिया? नहीं देखा है तो कोई बात नहीं है, लेकिन जिन्होंने देखा है वो उसको रिलेट कर सकते हैं कि जब वो एंटमैन छोटा होके एक दूसरे दुनिया में ही चला जाता है, है ना, ऐसा प्रतीत होता है कि नहीं कि भाई साहब क्वांटम लेवल पर तो एक अलग ही दुनिया चल रही है। तो समझ लो वही चीज है यहाँ पर भी कि क्वांटम लेवल की जब भी हम बात करते हैं, क्वांटम फिजिक्स की जब हम बात करते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स की बात करते हैं, तो यहाँ पर भी वही रिवॉल्यूशन हमें दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर ग्रेविटी की वजह से उसका चारों तरफ चक्कर नहीं लगा रहा है, यहाँ पर रीजन अलग हो जाता है। तो इसीलिए हम बोल रहे हैं कि हम जो प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं आज की फिजिक्स, वो जनरल फिजिक्स है, इसको हम लोग समझते हैं, देखते हैं, फील करते हैं, इसीलिए हमें लगता है कि पूरा ब्रह्मांड इसी फिजिक्स पर चल रहा है। लेकिन ये गलत हो जाता है तब जब हम लोग बहुत छोटे पार्टिकल्स पर चलते हैं जहां पर क्वांटम फिजिक्स चलता है। क्वांटम फिजिक्स जो है वो जनरल फिजिक्स से काफी अलग तरीके से बिहेव करता है, इसीलिए नैनो पार्टिकल्स भी जब छोटे हो जाते हैं तो वो क्वांटम फिजिक्स के रूल्स को अप्लाई होने लगते हैं उनके ऊपर, और फिर इसीलिए वो अपना प्रॉपर्टीज चेंज कर देते हैं। ये पहला रीजन हुआ। दूसरा रीजन ये है कि नैनो स्केल पर जब भी हम जाते हैं तो हमारा सरफेस टू सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो। हम बोल रहे हैं सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो जो है वो काफी हद तक बढ़ जाता है। अब सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो बढ़ जाता है, इसका क्या मतलब है? क्या बनाऊं, क्या बनाऊं, क्या बनाऊं, चलो मैं अपना यहां से वॉलेट उठा लेता हूं। देखो भाई, ये मेरा वॉलेट है। इस वॉलेट में कितने फेजेस हैं? आप बोलोगे सर देखो, एक पहला ऊपर का है, एक पीछे का है, एक ऐसे ऊपर का है, एक नीचे का है, एक दाएं है और एक बाएं है। मैं कहा ठीक है यार, इसको मैं बीच से काट देता हूं। क्या करता हूं भाई, बीच से इसको काट देता हूं। बीच से जब काट दूंगा तो अब ये कितना बड़ा हो गया भाई साहब, अब ये इतना बड़ा हो गया है ना, अब ये इतना बड़ा हो गया। अब इतना बड़ा जब हो गया तो इसका ये वाला फेस जो है, जो पहले दिख ही नहीं रहा था, पहले तो चिपका हुआ था ना, लेकिन अब क्या है, इसका एक नया फेज उजागर हो गया। अब जब ये नया फेज उजागर हो गया तो पहले तो था नहीं, तो सरफेस नया बना कि नहीं बना? तो जब ये नया सरफेस बना तो ये नए तरीके से रिएक्ट करेगा कि नहीं करेगा? पहले तो इसके अंदर था। तो इसी तरीके से अब हमने इसको दो पार्ट में किया है। अब हम इसको अगर इसके सौ टुकड़े कर दें तो सौ नए फेजेस बन जाएंगे इसके। तो इसका मतलब क्या है, लेकिन आप देखो कि अगर ये पर्स ऐसा हो या फिर ऐसा हो, इसका वॉल्यूम नहीं चेंज हो रहा है, वॉल्यूम वैसा ही है, बस नया नया सरफेस इमर्ज होके आ जा रहा है। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि सरफेस बढ़ेगा लेकिन वॉल्यूम वैसा ही रहेगा, तो सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो क्या होगा, बढ़ जाएगा। और इसी वजह से अगर हम लोग नैनो पार्टिकल की बात कर रहे हैं तो हम वहां पर सौ टुकड़े नहीं कर रहे हैं भाई, हम लोग एक बिलियन टुकड़े कर रहे हैं एक मीटर का। तो उसके हिसाब से देखा जाए तो पता नहीं कितने सारे नए सरफेसेस रिएक्टिव फॉर्म में जनरेट हो जाते हैं, और इसके वजह से जो हमारा मटेरियल है वो अपनी प्रॉपर्टी चेंज कर देता है। आप बोल सकते हो कि very high which affect energy exchange with environment. जो एनर्जी वो पहले बिल्कुल पैक होकर एक्सचेंज करता था, उससे कहीं ज्यादा एनर्जी वो एक्सचेंज कर रहा है पूरा खुलने के बाद, नए नए सरफेस एक्सपोज होने के बाद। नेक्स्ट हमारा है यहां पर तीसरा पॉइंट आप देख सकते हो कि high surface per unit reactivity. अब चूंकि नए नए सरफेसेस बनते जा रहे हैं तो इनकी रिएक्टिविटी भी इसी के अकॉर्डिंग चेंज होगी, ये ज्यादा रिएक्टिव हो जाएंगे, तो ज्यादा रिएक्टिव हो जाएंगे, इसलिए भी नैनो स्केल पर हम लोग को एक तरफ दिखता है कि वो प्लेटिनम जो कि स्टेबल है, नॉन रिएक्टिव है, और वो जब नैनो पार्टिकल्स में जाता है तो वो क्या बन जाता है भाई साहब, कंबस्टिबल बन जाता है, सॉरी एक आ, क्या बोल, कैटलिस्ट बन जाता है, है ना। तो ये हम लोग बात कर रहे थे, ये तीन नियम देख सकते हो, बहुत ही सिंपल सा फंडा है। देखो अगर आप एक ब्लॉक ले लो 20 मीटर इंटू दस बाई दस का ले लो, 20 बाई दस बाई दस का ले लोगे, इसका अगर वॉल्यूम निकालोगे तो वॉल्यूम आपका कितना आएगा भाई, वॉल्यूम आएगा लगभग 2000, अगर इसको मीटर में लेना है 2000 मीटर क्यूब आएगा। और अगर हम लोग सरफेस की बात करें तो सरफेस एरिया होगा, ऊपर का एरिया, नीचे का एरिया, दाएं बाएं, आगे और पीछे, छह एरिया अगर हम लोग मिला के देखेंगे तो ये फॉर्मूला से हमें हजार आएगा। तो जो इनका सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो है वो 0.5 आ रहा है, ठीक है। अगर हम इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दें, यहाँ 10-10 से इसको काट देते हैं, तो अब हमें दिखेगा वॉल्यूम कितना है भाई, वॉल्यूम तो सेम दो ही हजार है, लेकिन जो सरफेस एरिया है, सरफेस एरिया अब यहां पर हजार से बढ़ के क्या हो गया, 1200 मीटर स्क्वायर हो गया। इसीलिए अब इनका सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो कितना हो गया, 0.6 हो गया। मतलब कि अगर हमने एक क्यूबॉइड को बीच से काटा, दो क्यूब्स में डिवाइड कर दिए, तो इसका जो बीच वाला सरफेस है, दोनों सरफेस नया नया आ गया, तो इसीलिए सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो बढ़ गया हमारा। इतनी बात अगर समझ में आ गई तो इसको आप अप्लाई कर सकते हो।
अब यहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं कि देखो जब हम लोग नैनो मटेरियल्स की बात करते हैं तो वो कितने प्रकार के नैनो मटेरियल्स होते हैं। देखो कुछ एक नैनो मटेरियल ऐसे होते हैं जो कि नॉन कार्बन नैनो मटेरियल है। कार्बन की जो कैटेगरी है नैनो मटेरियल्स में वो एक अलग स्पेस लेकर आती है, जैसे कि फुलरीन, जिसको हम लोग बकी बॉल, अभी ये सब हम लोग पढ़ेंगे आगे, don't worry, graphene, carbon nanotube, CNT, fullerene, ये सारी चीजें अभी हम पढ़ेंगे। तो ये सारे के सारे कार्बन से रिलेटेड है, लेकिन ऐसे बहुत सारे ये भी technology, अब अच्छा ये भी समझ लो कि ये वाली technology जो भी होगी ये आगे होगी आपकी टॉप टू बॉटम अप्रोच, और ये वाली जो technology होगी ये होगी आपकी बॉटम टू टॉप अप्रोच। तो बॉटम टू टॉप और ये top to bottom, top to bottom में हमें बस इनका चूरा चूरा बनाना है। तो मतलब कि अगर एल्यूमिनियम सिलिकेट नैनो पार्टिकल कर लिया, अरे भैया जो मोबाइल फोन चला रहे हो हाथ में, उसके ऊपर हम लोग बोलते सर हमने बहुत ही बढ़िया स्क्रैच रेसिस्टेंट स्क्रीन लगवाया है, ये है sir gorilla glass, gorilla glass जो है सर इस पे स्क्रैच ही नहीं होता है। अरे किसका बना है? नैनो पार्टिकल है वो भी, है ना, बस सस्ता नैनो पार्टिकल है, और वो क्या एल्यूमिनियम सिलिकेट है, एल्यूमिनियम सिलिकेट नैनो पार्टिकल है जो कि उसको स्क्रैच रेसिस्टेंट बना रहा है। दूसरा सिल्वर नैनो क्रिस्टल की बात करते हैं। सिल्वर नैनो क्रिस्टल्स बेसिकली बैक्टीरिया को मारने के काम में आते हैं। सिल्वर, ये चांदी, चांदी की बात हो रही है, सिल्वर नैनो क्रिस्टल ये किसमें हो रहा है? बैक्टीरिया को मारने की बात कर रहे हैं। ये बेसिकली कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में बड़ा इस्तेमाल होता है। अरे आप जरा, अगर आपके घर में, अगर आप एक फीमेल एस्पिरेंट हो तो आपको तो वैसे ही पता होगा, अगर आप एक मेल एस्पिरेंट हो और मेकअप का शौक नहीं रखने वाले एस्पिरेंट हो, सिंपल सी बात है, तो आप जरा अपने घर में मम्मी लोग के या फिर अगर दीदी विदी हैं, छोटी बहन है, तो उसका थोड़ा सा मेकअप बॉक्स टटोलने की कोशिश करना, उसमें से आपको मिलेगा सनस्क्रीन लोशन या फिर ऐसे कोई भी प्रोडक्ट्स जो कि शरीर पर, बॉडी पर अप्लाई किया जाता होगा, वहाँ पर आपको ये सिल्वर नैनो क्रिस्टल्स जरूर मिलेगा। अरे सिंपल से बताता हूँ, जैसे कि एंटीसेप्टिक क्रीम्स आती है, है ना, उनके अगर ब्यूटी बॉक्स में नहीं भी टटोलोगे तो जैसे आपका जो महँगा वाला एंटीसेप्टिक क्रीम, जैसे कि जो सस्ते वाले आते हैं बोरोलिन और बोरो प्लस, नाम सुना होगा ना ये सब, इसी तरीके से जो महँगे वाले आते हैं उसमें आपको सिल्वर नैनो क्रिस्टल्स मिलते हैं क्योंकि ये बैक्टीरिया मारने का काम करते हैं। सिमिलरली टाइटेनियम ऑक्साइड या जिंक ऑक्साइड के नैनो पार्टिकल्स की बात करते हैं, हाँ ये मिलेगा आपको, ये टटोलना अब उनके ब्यूटी बॉक्स में, वहाँ से आपको मिलेगा sunscreen protection, sunscreen lotion. Sunscreen lotion के इंग्रेडिएंट्स को जाके पढ़ना, वहाँ पर लिखा होगा टाइटेनियम ऑक्साइड या जिंक ऑक्साइड, पक्का लिखा होगा। अगर नहीं लिखा है तो समझ लेना लोकल प्रोडक्ट इस्तेमाल हो रहा है, तुरंत ही बता देना उनको। तो ये टाइटेनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड जो है वो आपके यूवी रेस से प्रोटेक्ट करता है नैनो साइज का जब ये हो जाता है, तो ये भी अपना एक बहुत ही खतरनाक है। प्लैटिनम नैनो क्रिस्टल्स की हमने पहले ही बात कर ली कि ये कैटलिस्ट जैसा इस्तेमाल होते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ एक ऐसे पार्टिकल्स हैं जो कि pure form of carbon atoms का इस्तेमाल करके कुछ एक स्ट्रक्चर्स बनाने की बात करते हैं, जैसे इसमें ग्राफीन का सीएनटीज और हम लोग फुलरीन की बात करते हैं। करके देखते हैं यार इसको भी। सबसे पहले पढ़ते हैं ग्राफीन के बारे में।
देखो ग्राफीन जो है, ग्राफीन एक प्रकार से हम समझ लो कि ये सिंगल एटम्स की बात कर रहे हैं। सिंगल एटम का एक फ्लैट स्ट्रक्चर पढ़ते हैं सबसे पहले। देखो बहुत बहुत ही सिंपल तरीके से बताता हूं मैं आपको। जो ये ग्राफीन है ये बेसिकली टू डायमेंशनल है। It is similar to, similar to this page, है ना। कोई भी पेज उठा लेता हूं यार, यहां पर पता नहीं क्या पेज है ये, हाँ कुछ तो है, चलो ये पेज, ये पेज जैसा आप देख रहे हो, ये जो एक पेज देख रहे हो आप, इसमें आप मान लो कि भाई इसी में हमने क्या किया है, कार्बन कार्बन के एटम्स को ऐसे ही जोड़ जोड़ के, ऐसे जोड़ जोड़ के एक ऐसे ही पेज जैसा कुछ बना लिया है। तो ये क्या है, टू डायमेंशनल है, इसकी हाइट थोड़ी ना आपको दिख रही है, हाइट दिख रही है क्या? हाइट है लेकिन आपको दिखेगी थोड़ी ना। तो यहां पर भी सेम वैसे ही है कि यहां पर आप इन एटम्स की हाइट नहीं मेजर कर सकते, ये सिर्फ एक सिंगल लाइन में एटम एक पेज में जैसे लगा दो वैसे ही है, टू डायमेंशनल। तो ये ग्राफीन जो है ये सिंगल एटम का फ्लैट स्ट्रक्चर है, फ्लैट शीट है पूरी, और इसका हेक्सागोनल पैटर्न आप देख रहे हो। अब देखो कार्बन के पास जो होता है ना, कार्बन के पास कितनी वैलेंसी है भाई साहब, केमिस्ट्री में बचपन में पढ़ा होगा, चार वैलेंसी होती है। और यहां पर कितनी खपत हो गई, एक कार्बन के पास एक दो तीन, मतलब एक बच गया। मतलब यहां पर सभी कार्बन के पास एक एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स बच रहे होंगे, इसीलिए इसको, इसकी कंडक्टिव, कंडक्टिव प्रॉपर्टी जबरदस्त हो जाती है भाई साहब। ये ग्राफीन जो है ये जबरदस्त तरीके से आपके कंडक्टिविटी को शो करता है, बहुत ही खतरनाक। आप बोल सकते हो एक्सेप्शनली हाई मैकेनिकल स्ट्रेंथ है, थर्मल और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज की शानदार है, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, लाइट वेटेड है, एल्यूमिनियम की तुलना में कई गुना कम है, ऑप्टिकली ट्रांसपेरेंट है भाई साहब, दिखेगा नहीं, मतलब आर पार देख सकते हो आप इसको, ऐसे ऐसे आर पार देख सकते हो। अब जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में कितना जबरदस्त काम करेगा ये, सुपर कंडक्टिव भी जो है, मतलब सुपर कंडक्टर जैसा ही बिहेव कर रहा है, बहुत ही खतरनाक कंडक्टर, इलेक्ट्रिकल, अ, हीट रेसिस्टेंट रहता ही रहता है, मजबूत है ही है, ट्रांसपेरेंट भी है भाई साहब, और हल्का भी है। तो सभी चीज तो चाहिए जैसा हमें चाहिए। और सबसे बड़ी बात हाइड्रोफोबिक है, पानी से दूर भागता है, या पानी इससे दूर भागेगा, वाटर रिपेलेंट है, इसके ऊपर पानी डालोगे तो ऐसे ही फिसल के छटक के गिर जाएगा भाई साहब, इसके ऊपर आएगा नहीं, तो वाटर रेसिस्टेंट भी बन सकता है। तो मतलब वो सारी प्रॉपर्टी जो हमें चाहिए वो सब यहां पर मिल रही है। ये क्या है, ग्राफीन। सिमिलरली हम इसी में अगर इसी ग्राफीन को, इसी ग्राफीन को अगर हम क्या करें, इसको फोल्ड कर दें और फोल्ड करके पाइप बना दे भाई, है ना, ये इसका पाइप बन गया। तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, ये जो स्ट्रक्चर देख रहे हो, ये क्या है आपके लिए, ये कार्बन नैनो ट्यूब, जिसको हम लोग बोलते हैं सी एन टी। और सी एन टी के बहुत ही खतरनाक applications भी आपको देखने को मिलते हैं। यहां पर हम लोग देखते हैं कि जो सी एन टी है वो देखो दो तरीके से हो सकता है। या तो यहां पर देखो आप, ये जो आप मल्टी वॉल्ड सीएनटी देख रहे हो या फिर सिंगल वॉल्ड सीएनटी देख रहे हो, अगर सिंगल वॉल्ड सीएनटी है तो ये जो आप पाइप लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हो ये आपके लिए पाइप जैसा स्ट्रक्चर नहीं है, ये बेसिकली आपके लिए एक बहुत ही पतला सा, बहुत ही पतला सा एक समझ लो एक रोल जैसा कुछ होगा, जिसका कि एटम अरेंजमेंट इतना पतला होगा, इतना पतला होगा कि आपको लगेगा कि यार इसकी तो हाइट ही नहीं है, मतलब कि ऐसा कुछ दिखेगा, है ना, ऐसा कुछ दिखेगा। तो हम बोलेंगे कि सर इसकी हाइट तो ज़्यादा हमें दिख नहीं रही है, तो इसीलिए ये हमारे लिए एक लाइन जैसा है, सिर्फ एक लाइन जैसे किसी ने एक लाइन ऐसे खींच दी हो, तो इसीलिए इसको वन डायमेंशन बोलते हैं। ये जो कार्बन नैनो ट्यूब है ये वन डायमेंशन कहलाता है। लेकिन अब अगर आप इसी चीज़ को ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर कई सारे लेयर्स में दिखेंगे आपको। अब यहाँ से इतनी छोटे में नहीं दिखेगा, ये देखो भाई, आ, दिख रहा है क्या? आ, ये देखो, अरे इस पर फोकस कर भाई, ये पता नहीं शायद फोकस कर रहा है नहीं कर रहा है पता नहीं। तो ये जो अलग-अलग लेयर्स दिख रहे हैं वहां पर आपको रियलाइज होगा कि ये मल्टी वॉल्ड भी हो सकते हैं, और मल्टी वॉल्ड इतने खतरनाक होते हैं कि ये एक दूसरे के ऊपर फ्रिक्शन के बिना स्लाइड कर सकते हैं। तो नैनो साइज्ड पार्टिकल में अगर हमें कभी मोटर बनाना है, रोटर जैसा कुछ बनाना है, तब तो बहुत ही सही है यार, ये तो एक दूसरे के अंदर फ्रिक्शनलेस तरीके से नाचेंगे और उससे तो बहुत ही शानदार हम लोग एफिशिएंट मोटर बना सकते हैं। तो कार्बन नैनो ट्यूब का सिर्फ इतना ही काम नहीं है, बल्कि कार्बन नैनो ट्यूब का ड्रग डिलीवरी के लिए बहुत शानदार काम आता है। हमारे शरीर में जो कार्बन नैनो ट्यूब होते हैं ये कई बार स्कैफोल्ड के लिए इस्तेमाल होते हैं। स्कैफोल्ड मतलब इनका स्ट्रक्चर बना बना के हम लोग, हम अगर हमारा कोई भी शरीर का कोई भी अंग ढीला टूट रहा है, जैसे हाथ में कोई भी चीज़ है मान लो प्रॉब्लम हो रही है, तो उन सभी सिचुएशंस में हम स्कैफोल्डिंग जैसा इस्तेमाल करके उन स्ट्रक्चर्स को स्ट्रिक्ट बनाते हैं। जैसे कि मान लो कोई हमारी वेन है, वेन में प्रॉब्लम आ रही है, तो हम वेन में अगर हार्ट ब्लॉक आ रहा है तो हम क्या करेंगे, कार्बन नैनोट्यूब भेजने के बाद उसको एक्सपैंड कर देंगे। ऐसे एक्सपैंड कर दिया हमने उसको, ऐसे करके पूरा एक्सपैंड कर दिया। पहले ऐसा था, अब फिर हमने उसको एक्सपैंड करके पूरा ऐसा बड़ा कर दिया। तो हमारा क्या हुआ भाई, यहाँ से पूरा जो हमारा वेन था वो एकदम से ओपन हो गया। एकदम से जब ओपन होगा तो वहां से ब्लड आराम से आर पार हो सकता है। तो इन सभी तरीके से हमें ये समझ में आया कि यार कार्बन नैनोट्यूब भी बहुत ही खतरनाक इस्तेमाल आ सकता है, क्योंकि इसके सारे प्रॉपर्टीज जो हैं वो तो वैसे के वैसे ही हैं जैसे हमारे कौन से थे, ग्राफीन थे। तो इसीलिए प्रॉपर्टीज में हम देखते हैं इसके पास भी अल्टीमेट हाई स्ट्रेंथ है, बेस्ट हीट कंडक्टिविटी हो सकता है, best heat conducting material ever known to us, ever known to us. इससे तो इसीलिए अब आप सोचो अगर बेस्ट हीट कंडक्टिंग मटेरियल है तो हम इसको फायर फाइटर की ड्रेस बनाने में काम में ला सकते हैं, बिल्कुल ला सकते हैं यार। कि वो हीट प्रूफ जैकेट बना सकता है, ये बिल्कुल बना सकता है। फिर नेक्स्ट हमारा आता है फुलरीन। फुलरीन समझ लो सेम टू सेम वैसा ही है कि उस स्ट्रक्चर को जैसे अभी हम लोग पाइप में बदल रहे थे, अब उस स्ट्रक्चर को आप एक बॉल में बदल दो, स्फेरिकल शेप में बदल दो। लेकिन अब ध्यान देना कि जब भी स्फेरिकल शेप होगा तो इसमें जरूरी नहीं है कि अब सारे के सारे वो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर में है, क्योंकि हेक्सागोनल स्ट्रक्चर को अगर आप फोल्ड करोगे तो कभी भी स्फीयर नहीं बनेगा, उसमें आपको टाइम टाइम पर पेंटागोनल स्ट्रक्चर भी बनाना पड़ेगा। तो जब आप फुटबॉल देखते हो, फुटबॉल देखते हो तो आपको एग्जैक्टली फुटबॉल में भी यही शेप दिखता है कि फुटबॉल में कहीं हेक्सागोनल होते हैं और कहीं कहीं पेंटागोनल भी होते हैं। तो एक पेंटागन के पाँचों साइड में आपको हेक्सागन्स दिखते हैं, ऐसा स्ट्रक्चर बनता है। तो यहाँ पर आप ध्यान देना कि ये पेंटागन और हेक्सागन स्ट्रक्चर्स को जब हम साथ में मिला के बनाते हैं तो हमारा बनता है एक और स्ट्रक्चर जिसको हम लोग बोलते हैं फुलरीन। और ये फुलरीन जो है ये अमेरिकन आर्किटेक्ट थे बकमिंस्टर फुलर, और इन्हीं के नाम पर हमने इस आर्टिकल का नाम रखा है। और चूंकि ये हमारे लिए एक बिंदी जैसा है, क्या है, एक डॉट जैसा है, तो इस डॉट को तो हम वन डायमेंशन भी नहीं बुला सकते, इसीलिए हम इसको जीरो डायमेंशन बुलाते हैं। और हम लोग को ये पता है कि देखो अभी यहां पर जो आप देख रहे हो ये 60 कार्बन एटम्स का फुटबॉल स्ट्रक्चर है, फुलरीन स्ट्रक्चर है, इसीलिए हम इसको सी सिक्सटी बुलाते हैं, सी सिक्सटी। लेकिन सी सिक्सटी ही नहीं, इसके अलावा और भी कई सारे पैटर्न्स में हम ऐसे बॉल्स के अरेंजमेंट्स को दिखा सकते हैं, स्फेरिकल शेप को दिखा सकते हैं। इसमें भी वही एक्स्ट्राऑर्डिनरी मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ है, सुपर कंडक्टर जैसा बिहेव करता है। एट द सेम टाइम ये लाइट और हीट दोनों को एब्जॉर्ब बहुत शानदार तरीके से करता है। यहां पर अब हम बात करते हैं कुछ applications की। nanotechnology के एप्लीकेशन क्या-क्या हो सकते हैं। एप्लीकेशन के नाम पर सबसे पहला यहां पर आप हेल्थ एप्लीकेशन की बात करें अगर, तो हेल्थ एप्लीकेशन में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं डायग्नोसिस के मामले में। डायग्नोसिस में देखो कैंसर डिटेक्शन की बात हो, डायग्नोस्टिक टूल्स या इमेजिंग जैसे कि आप, अ, एमआरआई स्कैन कराते हो वगैरह वगैरह, या फिर आप अपनी जेनेटिक्स इंप्रूवमेंट की बात करते हो, इन सभी सेक्शंस में अलग-अलग हिसाब से, जैसे कैंसर डिटेक्शन है तो जो अभी हम गोल्ड पार्टिकल्स की बात कर रहे थे, गोल्ड नैनो पार्टिकल्स की बात कर रहे थे, गोल्ड नैनो पार्टिकल्स बेसिकली आपके न्यूक्लिक एसिड डिटेक्शन के लिए काम आता है। यहाँ पर देख लो गोल्ड नैनो पार्टिकल होते हैं, ये आपके कैंसर इमेजिंग और डायग्नोस्टिक में काम आ रहा है। सिमिलरली आपका इमेजिंग और डायग्नोस्टिक टूल जो है nanotechnology इनेबल्ड अगर है तो यहाँ पर आपका जो भी स्क्रीन लगा रहे हो, जैसे मान लो आपने क्वांटम डॉट्स का इस्तेमाल किया, क्वांटम डॉट्स क्या है भाई, आप समझ लो कि आपके लिए एक एलईडी स्क्रीन जैसे काम करती है। लास्ट लेक्चर में हमने एलईडी स्क्रीन पढ़ा है ना, लास्ट लेक्चर्स में, और हमने उसमें क्वांटम डॉट्स का भी जिक्र किया ही था कि हम जब एलईडी स्क्रीन को देख रहे थे, एलईडी स्क्रीन को जब देख रहे थे तो वहां पर एक एक पिक्सल्स जो थे वो बहुत ही छोटे-छोटे थे। लेकिन अगर इसको हम लोग क्वांटम साइज, मतलब कि हम नैनो साइज्ड पार्टिकल में बदल देते हैं, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्वांटम डॉट्स। और ये क्वांटम डॉट्स हाईली एफिशिएंट छोटे-छोटे हिस्से होते हैं जो कि अलग तरीके से हमें डिस्प्ले दे सकते हैं, तो इनका इस्तेमाल हम करते हैं उसमें। ट्रीटमेंट की अगर हम बात करें तो ट्रीटमेंट पे देखो सबसे पहला क्या है, ड्रग डिलीवरी। ड्रग डिलीवरी के लिए सीएनटी का बात बताया था मैंने। सीएनटी के साथ साथ ऐसे कई बार लाइपोसोमल नैनो कैरियर्स होते हैं। लाइपोसोमल नैनो कैरियर्स क्या होते हैं भाई, मिसल्स और लाइपोसोम्स ऐसे होते हैं। देखो ये देखो, ये नैनो लाइपोसोम्स हैं और ये हमारे नैनो मिसल्स हैं। नैनो मिसल्स, अब इसमें होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। इसमें बेसिकली कुछ ये अरेंजमेंट्स है आपके लाइपोसोम्स के। लाइपोसोम्स जैसे मान लो कि ये कोई प्रोटीन है या ऐसा कोई भी एंजाइम है, उसमें हम लोग क्या करते हैं कि नैनो साइज्ड पार्टिकल के अंदर इन मिसल्स में एक हिस्सा जो होता है वो वाटर रिपेलिंग होता है और एक हिस्सा जो होता है वो वाटर एफिनिटी वाला होता है, है ना, हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक होता है। तो हमारे शरीर में पानी ही पानी है, है ना। तो जैसे आप लोग डिटर्जेंट जब आप पढ़ते हो, डिटर्जेंट में भी मोर और लेस यही स्ट्रक्चर होता है। डिटर्जेंट में भी हम लोग नैनो मिसल्स और नैनो मिसल्स तो नहीं, लेकिन हम मिसल्स जैसे किसी भी एक स्ट्रक्चर का इस्तेमाल करते हैं कि वाटर जो बाहर बाहर से होता है वो क्या करता है, आपके लिए डर्ट अट्रैक्ट करता है, डर्ट को अट्रैक्ट करता है। जब कपड़े गंदे होते हैं तो सारा का सारा जो डर्ट है वो अपने अंदर सोख लेता है और फिर सोखने के बाद ये अंदर के साइड में सब फंसा देता है, फिर वो बाहर नहीं निकलता है और पानी के साथ वो बह जाता है क्योंकि पानी में घुलता नहीं है वो, ऐसा कुछ। सिमिलरली ऐसे नैनो, नैनो लाइपोसोम्स में अंदर के अंदर हम लोग ऐसे ही मेडिसिन भर सकते हैं, जो भी ड्रग डिलीवरी करनी है हम उसको देख सकते हैं और ये हमारा सही टारगेट तक पहुंचा देगा। तो ये भी हम लोगों ने देखा। फिर रीजनरेटिव मेडिसिन, देखो रीजनरेटिव मेडिसिन का क्या मतलब है भाई, nanotechnology का इस्तेमाल हो सकता है आपके बोन, न्यूरल टिश्यू या फिर कोई भी कॉर्ड इंजरीज है उन सभी जगहों को ट्रीट करने के लिए। इसीलिए यहाँ पर नैनो स्केल स्कैफोल्ड्स, ये हम लोग अभी पढ़ रहे थे ना, देखो स्कैफोल्ड्स वही होते हैं जब आप बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन देखते हो तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में मान लो यहाँ पर बैनर लगाना है तो बैनर लगाने के लिए ये लोग बल्ली और या बांस आप लोग बोलते होगे, बैम्बू के या फिर मेटल के स्ट्रक्चर्स लगाते हैं ना, जिसके ऊपर ये सारे के सारे लेबर लोग चढ़ते हैं और फिर इसको टांग देते हैं और फिर इसको डिसमेंटल कर देते हैं, देखा होगा ना, उसको स्कैफोल्ड बोलते हैं। वैसे ही समझ लो जैसे ये स्ट्रक्चर हमारे शरीर के अंदर बनाते हैं उसके बेसिस पर भी हम लोग रीजनरेटिव मेडिसिन में हमारे अपने बोन सपोर्ट और इन सब में हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला हमारा स्मार्ट पिल्स है। स्मार्ट पिल्स का मतलब कि ये हमारे लिए नैनो मेडिसिन जैसा ही कुछ काम करेंगे, बस ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं जो कि दवा के आकार के होते हैं। आप लोगों ने वीडियो देखा होगा, दो, अ, साइंटिस्ट हैं, उन्होंने ये चीज़ दिखाया था कि हम लोग नैनो साइज्ड कैमरा बना रहे हैं, पूरा पार्टिकल जैसे एक कैप्सूल की गोली खाते हो ना आप लोग, गटक जाते हो, तो वैसे ही वो उस इलेक्ट्रॉनिक गैजेट को गटक गए। अब वो जहां जहां आपके शरीर में ट्रैवल कर रहा था वो सारे के सारे वीडियोस जो है वो पूरे स्क्रीन पर दिख रही थी। तो ऐसे बहुत सारे ड्रग डिलीवरी कंडीशंस हम यहाँ पर बहुत अच्छे से इसको भी देख सकते हैं। तो हमारी मतलब अंदरूनी कोई भी प्रॉब्लम को सेंस करने के लिए, इमेजिंग करने के लिए वो सारी चीज़ें यहाँ पर आएगी। नैनो बोट्स जो है अगेन मिनिएचर सर्जन्स हो सकते हैं, अंदर जाके कोई भी नैनो फाइबर्स या फिर आपके वैक्सीन डेवलपमेंट की बात हो जाए, इन सभी जगहों पर वो जाके क्या कर सकते हैं, आपके डीएनए को एडिट कर सकते हैं। हाँ भाई हाँ, जो हमारा काम क्रिस्पर कैस नाइन किया करता था, क्या था क्रिस्पर कैस नाइन? एक प्रकार से जीन एडिटिंग टूल था जिसके अंदर कैस नाइन जो है वो एक प्रकार का मॉलिक्यूलर सीजर हुआ करता था, जो कि डीएनए को रिक्वायर्ड प्लेस पर कट करता था। अब वही सेम टू सेम काम ये भी कर सकते हैं। तो जैसा बायोटेक्नोलॉजी का था, बायो nanotechnology का हिस्सा आता है मेडिसिन में। तो बायो nanotechnology का जब भी हम इस्तेमाल करते हैं तो हम ऐसे वैक्सीन डेवलपमेंट में या फिर अपने डीएनए एडिटिंग, जीन एडिटिंग में भी काम में ला सकते हैं। इसके अलावा आप और भी देख सकते हो नैनो सेंसर्स वगैरह का इस्तेमाल होता है जहां पर हम लोग कोई भी बैक्टीरियाज को डिटेक्ट कर सकते हैं। डीआरडीओ और आईएसएससी, आईआईएससी बैंगलोर ने एक प्रॉपर पूरा का पूरा एक थायराइड डिटेक्शन किट बनाया है, थायराइड डिटेक्शन किट जो कि नैनो सेंसर का इस्तेमाल करके बनाया गया है। सिमिलरली अगर हम लोग नैनो हाइड्रोजेल्स की बात करें, नैनो हाइड्रोजेल्स क्या होते हैं? ये समझ लो आपको कोई भी घाव हो गया, अब ये जो हाइड्रोजेल्स हैं ये आपके टिश्यू रिपेयर को बहुत स्पीड अप कर देते हैं। तो यहाँ पर हाइड्रोजेल्स जो है वो टिश्यू इंजीनियरिंग में काम आता है। नैनो स्कैफोल्ड की हमने बात कर ली, नैनो बायोटेक्नोलॉजी की बात कर ली, नैनो एंटी माइक्रोबियल्स जो होते हैं वो भी सेम टू सेम जैसे आप लोग एंटी माइक्रोबियल्स या फिर एंटीबायोटिक्स खाते हो, या फिर आप ये समझो कि जो हमारे एंटी माइक्रोबियल्स मतलब कि जो बाहर के डिसीज से लड़ने के लिए हमारा शरीर खुद के एंटीजेंस प्रोड्यूस, एंटीजेंस के खिलाफ क्या एंटीबायोटिक्स प्रोड्यूस करता है, समझ लो वैसे ही आप भी अपने शरीर में किसी भी बाहरी बैक्टीरिया या डिसीज को लड़ने के लिए ऐसे नैनो एंटीमाइक्रोबियल्स का इस्तेमाल भी कर सकते हो। मतलब ये भी अब technology काफ़ी हद तक बन गया है जो कि थेरेपेटिक सिस्टम में काम आएगा। फिर हम बात करते हैं एनर्जी सेक्टर में। देखो एनर्जी सेक्टर में ऐसे बहुत सारे हमारे पास सोलर सेल्स होते हैं। कहाँ गया भैया सोलर सेल? अच्छा गायब हो गया लग रहा है। तो मान के चलो कि जो हमारे पास नैनो पावर्ड सेल्स होते हैं, नैनो पावर्ड सोलर सेल्स होते हैं, इनफैक्ट ये नैनो पावर्ड सोलर सेल्स जो हैं ये हमारे अभी के सोलर पैनल से कहीं ज़्यादा एफिशिएंट है, कहीं ज़्यादा एफिशिएंट है। मतलब समझ लो डबल ट्रिपल टाइम्स इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं वो सब। तो जब भी हम लोग एनर्जी सेक्टर की बात करते हैं तो नैनो सोलर सेल अगेन बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होगा। ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होगा तो यहाँ पर जो भी नैनो सोलर सेल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमें ज़्यादा एनर्जी देने की बात करेगा, है ना। सबसे बड़ी बात यह है कि जो हमारे नॉर्मल सोलर पैनल्स होते हैं वो हमारे विजिबल लाइट में काम करते हैं, मतलब सूरज की रोशनी दिख रही होगी तो वे काम करेंगे। लेकिन सूरज की रोशनी के जो विजिबल पार्ट है इसके साथ साथ यूवी और इंफ्रारेड भी आता है। लेकिन जो हमारे नॉर्मल सोलर पैनल्स होते हैं वो यूवी और आईआर पर काम नहीं करते हैं, यूवी और इंफ्रारेड पर काम नहीं करते। लेकिन ये जो नैनो सोलर सेल होंगे ये आपके यूवी रेस से भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर देंगे, इंफ्रारेड रेस से भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर देंगे। तो कभी अगर उजाला नहीं भी हुआ बहुत ज़्यादा, लेकिन सूरज से अगर अंदर ही अंदर आईआर और यूवी आ रहा है जो कि हमें तो नहीं दिखता है, लेकिन फिर भी उस टाइम पर आपका सोलर नैनो सोलर सेल काम करेगा। फिर इस तरीके से हाइड्रोजन फ्यूल सेल आता है। हाइड्रोजन फ्यूल सेल में हम लोग एक प्लैटिनम नैनो क्रिस्टल का इस्तेमाल करते हैं जो कि इस पूरे हाइड्रोजन फ्यूल सेल को स्पीड अप कर देता है, स्पीड अप कर देता है, जिससे कि हमारा हाइड्रोजन एज ए फ्यूल इस्तेमाल होते हुए ये बाहर क्या निकालता है, वाटर निकालता है, सिर्फ और सिर्फ प्लेन वाटर। इसका बाई प्रोडक्ट क्या है हाइड्रोजन फ्यूल सेल का, वाटर। और ये बिजली पैदा करता है, है ना, ये बिजली पैदा करके वाटर जो है बाहर निकाल देता है। यहाँ पर जो हम लोग कैटलिस्ट का इस्तेमाल करते हैं वो प्लैटिनम नैनो क्रिस्टल्स होते हैं, इससे ये रिएक्शन काफ़ी स्पीड अप होता है और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन और अच्छा हो जाता है। नैनो जियोलाइट की बात करते हैं। नैनो जियोलाइट जो है एक प्रकार से, पहले तो अगर आप सिंपल जियोलाइट को समझो तो जियोलाइट जो है वो बेसिकली एक नेचुरली ऑकरिंग क्रिस्टलाइन एल्यूमिनोसिलिकेट है, मतलब एल्यूमिनियम और सिलिका से बना हुआ एक एल्यूमिनोसिलिकेट मटेरियल है, आप बोल सकते हो, रॉक स्ट्रक्चर है, आप ऐसा भी बोल सकते हो। जियोलाइट ये बेसिकली क्रूड पेट्रोलियम को ब्रेक डाउन करता है। तो अगर हम लोग को ये जियोलाइट जो है ना बड़े ही बड़े स्कार्स मटेरियल होते हैं, जल्दी मिलते नहीं है, तो हमने बोला कोई बात नहीं, हम nano zeolite same to same structure, atom के एटम जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के हम नैनो जियोलाइट बना देंगे, उससे आप देख लो। तो ये सारी चीज़ें हम लोग देख सकते हैं। नैनो सोलर सेल की बात अगर आप कर रहे हो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए, तो भी देखना यहाँ पर भी काफ़ी हद तक बहुत अच्छा काम आता है। नैनो एनर्जी सेक्टर या फिर इन्वायरमेंट की जब आप बात करोगे तो जब भी आप नैनो सोलर सेल्स लगा रहे हो, पहले तो आप वैसे ही इन्वायरमेंट प्रोटेक्ट कर रहे हो, क्योंकि आप एक non renewable source of energy का इस्तेमाल कर रहे हो, है ना। सिमिलरली अब हमने देखा कि ये हाईली हाईली एफिशिएंट होगा, तो जो भी सरप्लस एनर्जी इसकी निकलती है ना, इस सरप्लस एनर्जी को हम लोग हाइड्रोजन फ्यूल सेल में वाटर को तोड़ के हाइड्रोजन फ्यूल और ऑक्सीजन जो कि हवा में निकल जाता है उसमें बदलने में काम करते हैं। तो जितना भी एक्स्ट्रा, मान लो कि आपने सोलर सेल लगाया, सोलर पैनल लगाया, आपके घर में जितनी बिजली की जरूरत है उससे ज़्यादा तो वो प्रोड्यूस कर दे रहा है, तो आपने एक्स्ट्रा जितना प्रोड्यूस हो रहा है उस एक्स्ट्रा एनर्जी को आपने अपने हाइड्रोजन फ्यूल सेल में हाइड्रोलाइसिस के लिए आपने फेंक दिया कि आप सिंपली एक पानी दे दो उसको, पानी में वो तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के बिजली की मदद से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में बदल के hydrogen as a fuel generate कर देगा। जब हाइड्रोजन एज ए फ्यूल खूब सारा इकट्ठा हो जाए और जब रात हो जाए, अंधेरा हो जाए, जब आपका सोलर पावर सेल ना काम करे, उस टाइम पर रात में आप चलाओ अपना हाइड्रोजन फ्यूल सेल। अब हाइड्रोजन फ्यूल सेल जब रात में चलाओगे तो हाइड्रोजन फ्यूल तो पहले से ही आपका बना हुआ था, वही हाइड्रोजन फ्यूल का इस्तेमाल करके ये अब hydrogen fuel cell energy produce करेगा और वेस्ट में क्या निकालेगा, पानी निकालेगा। अगले दिन फिर वही पानी इसको दे देना और जब दिन निकलेगा उस टाइम पर फिर से एक्स्ट्रा एनर्जी इसको देना, वही पानी को ये फिर तोड़ेगा और फिर तोड़ने के बाद ये क्या करेगा भाई, फिर पानी बनाएगा। ये पानी और तोड़ना, पानी तोड़ना, पानी तोड़ना, ये सब चलता रहेगा। रात में हाइड्रोजन फ्यूल सेल, दिन में आपका नैनो सोलर सेल। तो एक डेडली कॉम्बिनेशन बन जाएगा जिससे कि आप अनलिमिटेड सोर्स ऑफ एनर्जी को आप देख सकते हो। तो पावर कंजम्पशन तो कम होगा ही होगा, आपका इन्वायरमेंट भी काफी हद तक प्रोटेक्ट होता हुआ दिखेगा। फिर आपकी बात आती है कुछ और एनवायरनमेंट से रिलेटेड, तो देखो ऑयल स्पिल्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा जगहों पर हम लोग देखते हैं, हमारे मरीन रिसोर्सेज में काफ़ी प्रॉब्लम आती है एनवायरनमेंट में। उस केस के लिए एक नैनो फैब्रिक पेपर टाल बनाया गया। नैनो फैब्रिक पेपर टाल के पास इतनी क्षमता है कि वो अपने वजन का लगभग हज़ार से दस हज़ार गुना तक ऑयल्स को सोक कर सकता है। तो इसीलिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। ये पोटेशियम मैंगनीज ऑक्साइड्स होते हैं बेसिकली नैनो पार्टिकल साइज में। फिर यहाँ पर, यहाँ पर ट्वेंटी टाइम्स लिखा हुआ है वैसे तो ये, बट हाँ ये इसको आप और इंक्रीज कर सकते हो अगर आप इन पार्टिकल्स को और छोटा कर सकते हो, तो हज़ार गुना तक तो ये जाते हैं, है ना। तो ये इसीलिए इतना खतरनाक होते हैं। फिर नैनो सेंसर्स की हम बात करते हैं। नैनो कॉन्टैक्ट सेंसर्स की जब भी बात हो रही है तो ये बेसिकली ना केमिकल पॉल्यूटेंट्स को डिटेक्ट कर लेते हैं बहुत ही तेजी से। जैसे मान लो वाटर कंटामिनेशन आपका चल रहा है कहीं पर, तो अगर इस डिटेक्शन से वाटर कंटामिनेटेड या फिर कंटामिनेटेड वाटर जो है इससे पास होगा तो ये तुरंत ही डिटेक्ट कर लेगा कि इसमें कौन कौन से आर्सेनिक कंपोनेंट ज़्यादा है या जो भी चीज़ें ज़्यादा है, कोई जहर मिला दिया गया इस पानी में, वो सारी चीज़ें डिटेक्ट कर सकता है, नैनो सेंसर्स हैं। सिमिलरली अगर हम डिफेंस की बात करें तो डिफेंस सेक्टर में अब आपको पता ही है यार, क्या सीएनटी की बात की थी अभी हमने, कार्बन नैनो ट्यूब की बात की थी कि नहीं, कि वो हीट रेसिस्टेंट है या फिर इतना ज़्यादा एनर्जी, इतना ज़्यादा मतलब आप बोल सकते हो कि उसके पास हीट या फिर टेम्परेचर रेसिस्टेंट हो गया, उसके बाद वो एक तरीके से इम्पैक्ट रेसिस्टेंट भी है कि अगर गोली मारी किसी को, गोली मारी तो भाई साहब वो गोली ऐसे ही जाएगी और जैसे रजनीकांत के छाती पर टकरा के चूर चूर होकर नीचे गिर जाती है, वो तो रजनीकांत है भाई साहब, तो समझ लो। लेकिन ऐसा ही आप यहाँ पर भी बना सकते हो नैनो बैटल सूट। और खासियत क्या होगी, हमने पढ़ा था काफ़ी लाइट वेट है भाई साहब, और जब लाइट वेट है तो, तो मौज ही मौज है, है ना। लाइट वेट है जो, जो अभी दो दो किलो का हेलमेट लेके वो पहन के चलते हैं और पहाड़ियों पे चढ़ना पड़ता है इतना भारी कपड़े पहन के, उनके लिए हम लोग नैनो बैटल सूट बना सकते हैं, नैनो हेलमेट्स बना सकते हैं, जिसके बेसिस पर वो स्ट्रांग तो होगा ही, है ना, साथ ही साथ हल्का भी होगा, कैरी करना आसान होगा। नैनो बायोसेंसर्स की बात कर सकते हैं। नैनो बायोसेंसर मतलब कोई भी ऐसा बायोलॉजिकल वेपन का डिटेक्शन, डिटेक्शन करने के लिए हम लोग इसको बनाते हैं। नैनो ड्रोन्स की बात कर रहे हैं, दुश्मन देश में अगर किसी को धराशायी करना है तो आप क्या करो, आप पहले तो बड़े बड़े बॉट्स भेज रहे थे, हवाई जहाज भेज रहे थे, फाइटर जेट्स भेज रहे थे, बोले दिख जा रहा है फाइटर जेट तो यार, अरे कोई बात नहीं, हम आपको नैनो, आपको सिंपल ड्रोन्स भेज देंगे। तो अनमैंड एरियल व्हीकल्स जो हम लोग लास्ट लेक्चर में पढ़ भी रहे थे अपने डिफेंस वाले में कि अनमैंड एरियल व्हीकल्स हम लोग भेज दे रहे हैं, है ना। जैसे अभी घातक जो है, घातक अभी बनने वाला है, रुस्तम, घातक, ये सब हम लोगों ने पढ़ा था ना। तो जो रुस्तम है, घातक, ये सब जो ड्रोन्स हैं हमारे लिए, ये सब जाएंगे दुश्मन देश में, वो कोई भी बॉम्ब गिरा के चले आएंगे मान लो, लेकिन वो भी दिख रहे हैं। तो हमने बोला भाई अब सीधे नैनो ड्रोन्स बनाते, इतने छोटे ड्रोन्स डिटेक्ट ही नहीं कर पाओगे भैया तुम लोग। और यहां पर भी हम वेपनरी सिस्टम लाद सकते हैं। पता चला हमने नैनो ड्रोन्स छोड़ा, नैनो एक मिलियन नैनो ड्रोन्स छोड़ दिए, उधर सामने से जो सेना आ रही थी लड़ाई करने के लिए उसमें एक लाख सोल्जर्स थे। अब ये एक मिलियन, एक मिलियन नैनो ड्रोन्स टारगेट करती है उन एक लाख सोल्जर्स को, सबके खोपड़िया में अंदर घुसती है और इधर से निकलती है, चीर फाड़ करके स्फोट हो जाता है। एक लाख सोल्जर्स एक सेकंड में यूं ही धराशायी।
लेकिन सोचो डेडली भी बहुत है भाई साहब। अगर दुश्मन देश के अगेंस्ट में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं तो आपके खिलाफ भी कोई कर सकता है और आप इसका गलत इस्तेमाल भी कर सकते हो, इसीलिए तो नेगेटिव भी कॉन्सेप्ट्स आएंगे इन सबके भाई साहब, है ना। लेकिन फिलहाल नैनो ड्रोन्स का इस्तेमाल तो हम लोग कर ही सकते हैं, इसमें एक्सप्लोजिव्स वगैरह भर के भी हम लोग भेज सकते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा ऐसे ही आप देख सकते हो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में भी काफ़ी हद तक ये काम आ सकता है। एग्रीकल्चर में कैसे काम आएगा, आप देखो किसी भी प्लांट ग्रोथ को हम इंश्योर करते हैं तब जब उसके सॉइल को हम लोग फर्टाइल समझते हैं, मतलब कि अगर हेल्दी सॉइल होगा तो क्रॉप यील्ड हमारा ज़्यादा होगा। तो इस तरीके से हम लोग nano fertilizers, nano materials, crop improvement के लिए नैनो बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर लेते हैं, क्रॉप प्रोटेक्शन के लिए नैनो पेस्टिसाइड का इस्तेमाल कर लेते हैं, प्रिसीजन फार्मिंग के लिए नैनो सेंसर्स का इस्तेमाल करते हैं, बताता है कि मिट्टी में कौन कौन सी चीज़ों की कमी है, तुरंत ही डाल दो। फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं कि अगर कोई स्ट्रेस टॉलरेंस है, मतलब अगर कोई बहुत ज़्यादा ड्रॉट आ रहा है, बहुत बहुत ज़्यादा फ्लड सिचुएशन है, तो उस केस में भी नैनो पार्टिकल्स इनको ड्रॉट रेसिस्टेंट और आ, इनको कुछ कुछ फ्लड रेसिस्टेंट बना देते हैं। तो अब ड्रॉट रेसिस्टेंट हो या फ्लड रेसिस्टेंट हो, इन सभी सिचुएशंस में आप देखोगे कि हमारा नैनो पार्टिकल्स या फिर nano fertilizer, nano urea, nano pesticide, nano materials, ये सब जो है हमारी सॉइल फर्टिलिटी को इंप्रूव करने के लिए और क्रॉप यील्ड बढ़ाने के लिए ये सब के सब बहुत अच्छे तरीके से काम आ सकते हैं। यहाँ पर एग्रीकल्चर के फील्ड में नैनो फर्टिलाइजर की अगर हम बात करें तो nano nano herbicide, nano fungicides, nano biosensors, nano genetic carriers, nano bioremediating agents, nano composite, इन सभी चीज़ों को हम काम में ला सकते हैं। जैसे कि नैनो कंपोजिट्स जो होते हैं वो बेसिकली आपके पैकेजिंग में काम आते हैं। तो पैकेजिंग में जो अभी तक हम लोग ऐसे एलिमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं जिनसे कि हमारा खाना जो है वो कंटेमिनेट होता है या फिर उसमें कुछ ना कुछ लेड की मात्रा बढ़ जाती है वगैरह वगैरह, जो कि खाने के लिए बहुत नुकसानदायक होता है। तो ये पैकेजिंग के लिए अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो बड़ा सही चीज़ है। फिर साइट स्पेसिफिक डिलीवरी करना हो, है ना, हम लोगों ने अभी सीएनटी वगैरह की बात की ही थी। नैनो एग्री सेंसर्स की बात करना हो तो नैनो पेस्टिसाइड और नैनो फर्टिलाइजर जैसे कि नैनो यूरिया वगैरह का इस्तेमाल ऑलरेडी हम लोग करते हैं। अब हम लोग बात करते हैं nanotechnology के फूड इंडस्ट्री में कोई भी रिलेशन हो। पहले तो नैनो यूरिया के बारे में एक बार और पढ़ लेते हैं। नैनो यूरिया जो है वो इंडिया का पहला नैनो नैनो साइज्ड पार्टिकल में हम लोग एक फर्टिलाइजर को देख रहे हैं। इफ्को ने इसको डेवलप किया है। 50% कम मात्रा में इसका उपयोग होता है, तब भी ये 80% इफेक्टिविटी की जगह पर प्रॉपर, मतलब ज़्यादा 80% इफेक्टिव ज़्यादा हो जाता है। मतलब कि अगर आप 50% मतलब एक किलो की जगह आप अगर आधा किलो नैनो यूरिया डाल रहे हो तो भी वो एक किलो यूरिया से 80% ज़्यादा एफिशिएंट है। फिर इसीलिए हम बोल सकते हैं कि प्रोडक्टिविटी इंक्रीज भी देखने को मिल रहा है और हमारा यूरिया का जो ओवर यूसेज होता है उसको कम करने में भी हेल्प करेगा। फिर इसके बाद अपना अपना फूड इंडस्ट्री की बात कर लेते हैं। फूड इंडस्ट्री में आप देख सकते हो कि देखो फूड प्रोसेसिंग और फूड पैकेजिंग, जैसा अभी हमने बात भी किया था, दोनों ही जगहों पर ये खतरनाक तरीके से काम आने वाले ऐसे नैनो नैनो साइज्ड पार्टिकल्स हैं। यहाँ पर फूड प्रोसेसिंग में हमारा जो यहाँ पर देखो एंटी केकिंग एजेंट है, जो भी लंप फॉर्मेशन होता है ना, जब भी हम लोग कुछ भी बनाते हैं, केक बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं, तो उसमें लंप बन जाते हैं, इनको एंटी केकिंग बोलते हैं कि यार ये ना ऐसे लंप्स फॉर्मेशन करने से रोकेंगे। नैनो एडिटिव्स या फिर न्यूट्रास्यूटिकल्स बोल सकते हैं हम लोग, फार्मास्यूटिकल्स की जगह न्यूट्रास्यूटिकल्स है, ये हमारे न्यूट्रिशियस वैल्यूज को इंक्रीज करने में हेल्प कर सकते हैं। ये हमारे लिए जिलेटिंग एजेंट, जिसमें कि हमारा फूड का टेक्सचर इंप्रूव होता है, जैसे कि हमारे लिए जो ऑयल होता है, डालडा घी का हम लोग बात कर रहे थे बायोटेक्नोलॉजी में कि भाई साहब ये जो है हमारे टेक्सचर को इंप्रूव करता है, वैसे ही अब ये भी गिलेटिंग एजेंट भी हमारे लिए टेक्सचर इंप्रूव कर सकता है। और नैनो कैप्सुलेशन और नैनो कैरियर्स जो हैं ये हमारे लिए किसी भी खाने का स्वाद, आहा चटकारा, मज़ेदार बना सकते हैं। तो ये सब किसके बेसिस पर होगा? नैनो पार्टिकल्स के बेसिस पर हो सकता है। फूड पैकेजिंग पे अगर देखो तो ये इंप्रूव्ड पैकेजिंग के साथ साथ जितने भी बैक्टीरियाज को मारने की बात हो रही है, किल बैक्टीरिया हमने पढ़ा ना, क्या पढ़ा? नीचे कमेंट सेक्शन बताओ जरा जल्दी से। बैक्टीरिया किल करने के लिए हमने कौन सा पार्टिकल पढ़ा है अभी अभी? यहाँ पर एक्टिव पैकेजिंग, स्मार्ट पैकेजिंग, ये सारी चीजें यहाँ पर हो सकती है, जिससे कि हमारा फूड वाला पार्ट भी काफी हद तक सही चलेगा। फिर इसके बाद हम लोग अगर देखें हमारा टेक्सटाइल इंडस्ट्री, टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी काफ़ी हद तक काफ़ी सही काम में आ सकता है। कैसे? देखो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि अगर नैनो फाइबर टेक्सटाइल्स हो, जैसे कि आप लोग अभी यूट्यूब के या फिर इंस्टाग्राम के शॉर्ट्स पर देखते हो, सफ़ेद रंग की टी शर्ट आती है जो आजकल ये अपने धोनी साहब पहन के भी चल रहे हैं, तो धोनी जी जो पहन के चलते हैं उनके ऊपर अगर ऐसे कॉफ़ी गिर जाता है तो वो ऐसे ऐसे झाड़ देते हैं। अरे कॉफ़ी का सीड नहीं भाई साहब, पीने वाली कॉफ़ी अगर गिर जाती तो झाड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि उस पर कॉफ़ी का असर ही नहीं होता है, है ना। सिमिलरली वो कभी भी ऐसा आप कपड़े बहुत सारे आते हैं जिसको आप कितना भी निचोड़ दो भाई साहब, एकदम उसके ऊपर चढ़ के कूच दो, कुछ भी कर दो, उसको फिर से जब फैलाओगे उसमें एक भी रिंकल्स नहीं दिखेंगे। एक भी ऐसा आप प्रेस करते हो ना रिंकल्स हटाने के लिए, अब उसकी जरूरत ही नहीं भाई। नैनो क्लॉथ्स अगर आप लेके आ रहे हो तो रिंकल पड़ना ही नहीं है। तो इस तरीके से जो नैनो टेक्सटाइल है ना, वो wrinkle free, stain free, anti microbial, fire resistant, ऐसे कई सारी चीजों के साथ आ रहे हैं। तो इसीलिए ये बड़ा ही सही है। एक सन वॉश फैब्रिक भी है जो अपने आप ही आपको अगर मान लो कपड़े पहन लो गंदा हो गया, आप बस उसको धूप में सुखा दो, पानी के साथ नहीं, बस धूप में डाल दो, सन वॉश है वो, धूप मिलेगा उसको मस्त एकदम मस्त तरोताजा बिल्कुल लगेगा अरे नया नया अभी शोरूम से निकाल के पहन रहे भाई इसको तो। तो वैसा सन वॉश फैब्रिक भी इसके साथ आ सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये वाटर रिपेलेंट है, जैसा अभी हमने बात किया। फिर ऑप्टिकल डिस्प्लेस भी हम इससे बनाते हैं, तो हम ऐसे कपड़ों की बात कर रहे हैं जो कि ऑप्टिकली एक्टिव है, मतलब उस पर आप कोई भी मैसेज, कोई भी स्क्रीन टाइप उसमें बना सकते हो। सिमिलरली काफ़ी फ्लेक्सिबल है और इससे सबसे बढ़िया क्या है, ओडर, ओडर कंट्रोल है भाई साहब। एंटी माइक्रोबियल भी है ना, तो बहुत ही सिंपल है, आप इस कपड़ों को पहनते हो तो आपके शरीर से स्मेल नहीं आती है, ऑर्डर नहीं आती है। स्ट्रेंथ इन्हेंसमेंट भाई साहब बहुत ही मजबूत होते हैं। तो ऐसी ऐसी बहुत सारी चीजें हैं आप जो देख सकते हो यहाँ पर।
फिर इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर की अगर हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले तो भाई क्वांटम डॉट्स की तो बात करना भूलेंगे नहीं। हमारी जो सबसे एडवांस टाइप की स्क्रीन जो है वो क्वांटम डॉट्स स्क्रीन हो सकती है। तो क्वांटम डॉट्स के लिए आएगा, क्वांटम नैनो वायर्स की हम बात कर सकते हैं। क्वांटम नैनो वायर्स मतलब क्या है? देखो अभी तक हम लोग जो भी डायोड्स बनाते हैं, ट्रायोड्स बनाते हैं, ट्रांजिस्टर्स बनाते हैं, इन सब जगहों को अगर हमें छोटा करते जाना है, छोटा करते जाना है, अगर आप कभी मोबाइल का अपना बैकग्राउंड, ये आईफोन वगैरह का कभी भी आप चिप खोल के देखना, मदरबोर्ड खोल के देखना, इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स, इतने छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं कि भाई साहब आपको दिखते नहीं हैं। आप लेंस लगा के देखते हो तब आपको दिखना स्टार्ट होते हैं। अब उसका कनेक्शन भी तो किसी वायर से हुआ होगा। तो ऐसे सिचुएशंस में हाईली एफिशिएंट नैनो वायर्स वगैरह का इस्तेमाल होता है। इससे हमारा पूरा का पूरा गैजेट का जो साइज है वो काफ़ी छोटा होते जा रहा है। नैनो फ्यूल सेल की हमने ऑलरेडी बात कर ली है, क्वांटम डॉट्स हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं। इसके बाद देखो एक ना बड़ा कंफ्यूजिंग सा होता है। कंफ्यूजिंग सा क्या है? कंफ्यूजिंग सा है कि हम लोग कई बार स्पेस में एक नैनो सैटेलाइट का एग्जांपल देते हैं। देखो नैनो सैटेलाइट जो है इसका ये मतलब नहीं है कि नैनो साइज्ड होगा, ये हमेशा याद रखना। इसीलिए मैं आपको एक्सेप्शनली बता रहा हूँ कि देखो हर एक नाम के आगे नैनो लगने से वो एक से हंड्रेड नैनोमीटर के बीच में नहीं आ जाता है। जैसे कि एक्सेप्शनल केस में नैनो सैटेलाइट ये दस से एक केजी, मतलब एक से दस केजी तक का ये जो सैटेलाइट, ये जो हाथ में आपको दिख रहा है इतना बड़ा सैटेलाइट होगा, है ना, जैसे कलाम सैट था। तो ये सारी चीजें जो हैं वो आप देख सकते हो कि micro satellite, mini satellite, pico satellite, ये सारी चीजें बन रही है। लेकिन नैनो सैटेलाइट का मतलब यहाँ पर नैनो स्केल से नहीं है। अब जब इतनी ही अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें हमारे पास nanotechnology के साथ में है तो हम क्यों नहीं बना रहे हैं? कहाँ है? हमारे घरों में क्यों नहीं इस्तेमाल हो रहा है? क्यों रुके हुए हैं हम? इतना एफिशिएंट है तो हमारा क्यों छत पर आज भी वही सोलर पावर पैनल लगा हुआ है? नैनो सोलर्स क्यों नहीं लगा देते हैं हम? भैया महंगा, जितना महंगा सोना है ना उतना ही महंगा आज के डेट में नैनो पार्टिकल्स भी है, उससे भी ज्यादा महंगा है। तो सोलर पैनल खरीदने का और बनाने का अपन लोग का हैसियत नहीं है, औकात नहीं है, सिंपल भाषा में बोलूँ तो। तो अभी technology अपने डेवलपमेंटल फेज में है। देखो डेवलपमेंटल फेज में कोई भी technology महंगी ही होती है। आपने मोबाइल technology देखा था जब हम उसका जनरेशन पढ़ रहे थे, one G, two G, three G, four G, five G, उसमें याद करो कि जब पहली जी मतलब वन जी technology का मोबाइल technology था तो उस टाइम पर यार क्या ही था, इतना बड़ा सा फोन आता था, जेब में भी नहीं आता था, लेकिन उसकी कीमत कितनी थी भाई साहब? बीस हजार रुपये, पंद्रह हजार रुपये। आज के डेट में देखो जरा भाई, आज वो फोन को तो कोई पूछ ही नहीं रहा है। और जो आपके नोकिया के और उसके छोटे वर्जन आते हैं वो कभी तीन सौ रुपये में मिल जाता है, चार सौ रुपये मिल जाता है। जो चीज़ कभी बीस बीस हज़ार रुपए की मिलती थी अब वो तीन सौ चार सौ रुपये मार्केट में यूं ही पड़े हुए हैं। तो बात समझ रहे हो ना कि जब हम लोग एक technology पर महारत हासिल कर लेते हैं तो उसका दाम वैसे ही कम हो जाता है। तो nanotechnology के साथ भी वही चल रहा है कि अभी ये सारे के सारे एक्सपेरिमेंटल फेज में इसलिए हमें महंगा लग रहा है, जैसे ही इनका मास प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो गया या फिर हम कोई नए तरीका ईजाद कर लेंगे जिससे कि वो काफ़ी सस्ते में प्रोड्यूस होने लगेगा, तो उसकी टेंशन नहीं है। लेकिन आज की डेट में प्रॉब्लम यही है कि applications तो हमने बहुत सारे बना लिए हैं, लेकिन आज भी हम लोग इसको यूटिलाइज इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली technology है, बहुत ज़्यादा महंगा technology है। दूसरा, नैनो मेडिसिन।
नैनो मेडिसिन का क्यों नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर एक आता है ब्रेन बैरियर। ये जो ब्लड ब्रेन बैरियर है, मतलब कि खून के साथ साथ अगर ये तो छोटा पार्टिकल है, नैनो पार्टिकल है, तो नैनो पार्टिकल तो ब्लड वेसल्स में आपके मस्त घूमेगा। ब्लड वेसल्स में घूमते घूमते अगर आपके खोपड़िया में चला गया, ब्रेन के अंदर चला गया, तो ये काफ़ी डिवास्टेटिंग हो सकता है। आप मेंटल रिटार्ड हो सकते हो, है ना, मेंटली रिटार्ड हो सकते हो, और साथ ही साथ आपकी मेमोरी लॉस हो सकती है। ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं जब भी इसने ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस किया तो। अब इसको रोकना कैसे अभी पता नहीं है हमें, तो इसीलिए इसका इस्तेमाल नहीं करते। नैनो वेपन्स आपको पता ही है कि भाई साहब नैनो वेपन्स अभी हम लोग बड़े खुश हो रहे हैं कि दुश्मन देश के एक लाख सैनिकों को ऐसे ही मार देंगे, लेकिन अगर इसको नैनो वेपन के तरीके से, तरीके से इस्तेमाल किया जाने लगा टेररिस्ट के द्वारा तो क्या करोगे फिर? तो भाई साहब त्राहिमाम त्राहिमाम सिचुएशन होगी, है ना। तो इसीलिए मिनिएचर वेपन्स, एक्सप्लोजिव कुछ भी बन सकते हैं। फिर असेंबलर्स और रेप्लिकेटर्स की बात करते हैं। असेंबलर रेप्लिकेटर क्या है? nanotechnology का एक वो सिद्धांत है जिसमें हम लोग बोलते हैं कि देखो हम लोग को टॉप टू बॉटम अप्रोच नहीं, बॉटम टू टॉप अप्रोच की जब हम बात कर रहे हैं, बॉटम टू टॉप अप्रोच में हम लोग एटम एटम जोड़ के कुछ भी बना लेंगे। मानो कि अभी मेरे पास ये सामने इधर यहाँ पर ना एक टेबल रखा हुआ है। टेबल किसका बना होता है भाई? हम लोग बोलते हैं सर टेबल जो है लकड़ी से है, लकड़ी का टेबल अगर है तो इसमें अगर हम लोग एलिमेंट्स की बात करें तो यही होगा सर, कार्बन होगा, हाइड्रोजन होगा, ऑक्सीजन होगा, नाइट्रोजन होगा, यही सब होगा। नाइट्रोजन हमारे एटमॉस्फेयर में कितना है? हम बोलेंगे सर 78% नाइट्रोजन ही नाइट्रोजन है। वेरी गुड यार। कार्बन कहाँ है? अरे सर कार्बन तो हर एक चीज़ में, ये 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 जो ये पेंसिल आप देख रहे हो, पेन देख रहे हो, प्लास्टिक देख रहे हो, इन सब में कार्बन है। हमने कहा अच्छा ठीक है यार, कार्बन ये अगल बगल कहीं से भी अपना ले ले। फिर इसके बाद हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन सर एटमॉस्फेयर में कम है लेकिन है तो सही, तो नहीं है तो पानी दे दो इसको, पानी से हाइड्रोजन निकाल लेगा ये। तो जो हमारा असेंबलर होगा वो क्या करेगा, हम उसको बोलेंगे कि बेटा एक बाकायदा मस्त कॉफ़ी बना दो यार मेरे लिए, तो उसको कॉफ़ी देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो एटमॉस्फेयर से एटम स्ट्रक्चर में कॉन्ट्रैक्ट मतलब कंस्ट्रक्ट कर करके वो कॉफ़ी बीन्स बना देगा। बात समझ रहे हो? कॉफ़ी बीन्स भी क्या है, एटॉमिक स्ट्रक्चर का बना हुआ एक हिस्सा ही तो है। और हम लोग बोल रहे हैं असेंबलर जो है वो एक काम कर सकता है, वो एटम एटम जोड़ जोड़ के कुछ भी बना सकता है। तो एटम एटम जोड़ के कुछ भी बना सकता है भाई, अब ये तो बड़ा ही दिक्कत की बात हो जाएगी। दूसरा क्या है, रेप्लिकेटर्स, किसी भी चीज़ की कॉपी बन सकती है। फिर तो हम बोल रहे हैं कि ये हमारे लिए जो technology है भाई साहब हमने पेटेंट कराया, क्या पेटेंट वेटेंट कुछ नहीं, लाओ इधर लाओ, हमारे पास ये है रेप्लिकेटर है, एक तरफ मशीन डाली दूसरी तरफ उसका रेप्लिकेशन बन के बाहर आ गया। तो अब इन सब चीज़ों का बहुत बहुत बुरा इस्तेमाल हो सकता है, है ना। यहाँ पर नैनोटॉक्सिन्स की बात कर सकते हैं, नैनोटॉक्सिन्स जो होते हैं वो भी हमारे हेल्थ के साथ काफ़ी छेड़छाड़ कर सकते हैं। तो यही सारी प्रॉब्लम्स हम लोग के साथ हैं जिसके बेसिस पर हम लोग को nanotechnology अभी तक इतने वाइड स्केल पर यूसेज नहीं दिख रहा है। तो nanotechnology अपने आप में ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैटेगरी है, आपको समझ में आ रहा होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट technology है जिसको कि हमारे लिए समझना और इसके बारे में पढ़ना काफ़ी इंटरेस्टिंग तो था ही, लेकिन इसके बारे में जानना भी बहुत ज़रूरी है अपने एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो I hope आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा, है ना। तो आज के चैप्टर में इतना ही था। Thank you so much for listening it very patiently friends. Have a nice day. Thank you so much.